जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का gskipathshala में। दोस्तों ये UPPSC RO ARO से संबंधित सीरीज है, ठीक है। ये GS Practice Set 12वां ये टेस्ट सीरीज है, ठीक है। इससे पहले मैंने 11 करवा रखे हैं, 11 आप देख लीजिए, उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है। अगर आपने नहीं देखा है तो बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न करवाए हैं। बेसिकली ये dhyeya ias का टेस्ट सीरीज है, ठीक है। उसका ये सातवां है, सातवां टेस्ट है, याद रखिएगा। ये ध्येय वाले का सातवां है और वैसे सीरीज का ये बारहवां है। पाँच मैंने यूथ के करवाए हैं, उसके भी अच्छे प्रश्न हैं, उसको भी आप हल कर लीजिए। स्वमूल्यांकन होगा आपका इससे, ठीक है। इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ठीक। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, आप वहां से ज्वाइन करके ले सकते हैं, ठीक है। उसकी भी लिंक दी हुई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक। हमारा टारगेट है भैया 85 प्लस नंबर जीएस में और 55 प्लस नंबर आपका हिंदी में। सामान्य हिंदी का भी मैंने 11-12 टेस्ट उसके भी करवा रखे हैं, ठीक, तो उसको भी कर लीजिएगा। अभी मैंने उसका लेटेस्ट, अ, जीएस वर्ड का भी करवाया है, तो वो कर लीजिएगा, ठीक है। इन सबसे आपको क्या है कि आपका स्वमूल्यांकन होगा, किसमें कितनी और मेहनत करनी है, कहाँ पर मैं पीछे हो, हो रहा हूँ, वो चीज़ें आपको पता चलेंगी, ठीक है। आप कमेंट करिएगा कि आपके कितने प्रश्न सही हुए, ठीक है। ये सिर्फ UPPSC RO ARO के लिए नहीं, जहाँ भी आपका जीएस पूछा जाता है सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक। तो इसको देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में। चलिए करते हैं इसको शुरू, ठीक है दोस्तों। ये dhyeya ias का टेस्ट सीरीज है, ठीक है। इसका ये सातवां टेस्ट है, ठीक। चलिए शुरू करते हैं। इसमें आपको करंट अफेयर्स भी मिलेगा। सबसे बढ़िया बात जो है कि आपका इसमें करंट भी 20-25 क्वेश्चन जो दिए गए हैं बहुत बेहतरीन तरीके से दिए गए हैं, ठीक है। जीएस तो है ही है, स्टैंडर्ड है, मतलब क्वालिटी है, प्लस आपको इसके साथ जो रीजनिंग मैथ्स इसमें आता है 10 से 12 नंबर 15 नंबर, वो प्लस आपका करंट अफेयर्स बहुत ही बेहतरीन है, ठीक है। तो इसको हल करिए और बताइए कि आपके कितने प्रश्न सही हुए। ये बाइलिंगुअल है, सबसे बड़ी बात यह है कि आप दोनों में देख सकते हैं, क्योंकि मैं हिंदी में करा रहा हूँ तो हिंदी वाला पहले बता रहा हूँ आपको। जहाँ भी डाउट लगेगा वो आप इंग्लिश माध्यम वाला इसमें देख लीजिएगा, दिया हुआ है, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। दक्कन ट्रैप के संबंध में सत्य कथन चुनना है आपको। इसका निर्माण कार्बोनीफेरस काल में हुआ था, तो ये कार्बोनीफेरस में नहीं हुआ था भैया, ये आपका, अ, क्रिटेशियस काल के अंतिम चरण में हुआ था। तो याद रखिएगा ये क्रिटेशियस काल के अंतिम चरण में हुआ था, तो ये पहला गलत हो जाता है। दक्कन ट्रैप बेसिकली आपका जो ये, अ, जैसे क्या होता है, बेसाल्ट से बना हुआ एक मतलब मैदान है ये, ठीक है। दरारी उद्भेदन हुआ, ज्वालामुखी से जो लावा निकलता है उसका ये मतलब उसको उसके ठंडा होने से ये मैदान ये बना, ये दक्कन ट्रैप बेसिकली, ठीक है। तो ये उसके हिसाब से बना हुआ है और ये दरारी उद्भेदन ये सही है, ये दरारी उद्भेदन का परिणा-, परिणाम है, ठीक है। और इसी का जो ये, अ, नि-, अच्छा, अ, इसका अपर, अ, ये हुआ दक्कन ट्रैप से ही जो ब्लैक सॉइल है इसी के अपक्षय से, वेदरिंग से ब्लैक सॉइल का निर्माण हुआ। और ब्लैक सॉइल आपको पता है कि कपास वगैरह की खेती के लिए बहुत ही मतलब अच्छी मानी जाती है। तो इसमें जो सत्य कथन पूछा है तो केवल दो इसमें सही है, पहला वाला गलत है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। देखिए यहाँ पे उष्ण झरना यानी कि जो हॉट स्प्रिंग वो कर, बोलते हैं ना इसको हॉट स्प्रिंग, वो दिया हुआ है और राज्य दिया हुआ है कि किस राज्य में है। बेसिकली मैंने ताबड़तोड़ वाली सीरीज में मैंने ये सारे करवा रखे हैं, इसमें चार ही दिया हुआ है लेकिन उसमें मैंने आठ दस करवाए हैं, ठीक है। उन सबको एकदम रट्टा मार लीजिए, ठीक। देखिए इसमें क्या है, जैसे आप देखिए तप्त पानी उड़ीसा, ठीक है, अनहोनी आपका ये मध्य प्रदेश, ठीक, सोहना आपका हरियाणा में पड़ता है और ये ताल बीच ये आपका राजस्थान। तो इस हिसाब से देखेंगे तो सी का वन कहाँ पे पड़ रहा है, देखिए एक ही में है ही है, तो ये आपका यहाँ से हो जाएगा। और एक दो तीन, दो तीन और मैं बता देता हूँ। देखिए जैसे ताता पानी है, ये तप्त पानी है और ताता पानी, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। ताता पानी आपका छत्तीसगढ़ में है, ठीक है, छत्तीसगढ़ में। ब्रजेश्वरी आपका महाराष्ट्र में है, ब्रजेश्वरी शायद पूछा था पिछली बार आर ओ आर ओ में, ठीक है, ब्रजेश्वरी महाराष्ट्र। और नारायणी, नारायणी कहाँ है, राजस्थान में, ठीक। तो ये बहुत सारे हैं वैसे तो। सूरजकुंड आपका झारखंड में पड़ता है, ठीक है, तपोवन उत्तराखंड में। मैंने वो आप देख लीजिए उसको, जो ताबड़तोड़ वाली सीरीज है उसको देखिए, उसमें मैंने बहुत सारे करवा रखे हैं, ठीक है। तो उसको नहीं देखेंगे तो आपका बहुत सारा चीज़ मतलब आ, मिस होता रहेगा। उसको देख लीजिए, आपका बहुत अच्छा रिवीजन के लिए बहुत बढ़िया है वो। और जो अभी मैं फैक्ट्स वाले वीडियो डाल रहा हूँ उनको भी देखिए आप लगातार, ठीक है। उसका भी मैं लिस्ट वो दे दूँगा, इसी प्लेलिस्ट में है वो। आर ओ आर ओ दो हज़ार तेईस वाले में वो फैक्ट वाले भी हैं, गजब के फैक्ट्स हैं वो, देख लीजिए आप, बहुत मतलब रिवीजन के लिए बहुत अच्छा, ठीक है। देखिए आप उसको एक बार देख के बताइएगा आप लोग कैसा लगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में तांबा या तांबा खनिज का क्षेत्र नहीं है? देखिए तो मलाजखंड ये आपका बालाघाट मध्य प्रदेश में पड़ता है, ठीक है, है ये। मोसाबानी ये आपका सिंहभूमि झारखंड में, ये भी है। नोआमुंडी ये बेसिकली झारखंड में पड़ता है, लेकिन ये है किसका, ये लौह अयस्क के लिए है, ठीक। तो ये याद रखना। बाकी ये खो खो दरीबा भी है, ये आपका राजस्थान में पड़ता है, ध्यान रखिएगा, अलवर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण है, इसलिए मैंने इसको बताया है। और ये इस तरीके के प्रश्न बहुत पूछता है, ठीक है। ज्योग्राफी में जो मैपिंग बेस्ड क्वेश्चन आते हैं बहुत ही शानदार तरीके से मतलब पूछता भी है और इसमें दिया भी है, अच्छा दिया हुआ है, स्टैंडर्ड एकदम, ठीक। तो इसको हल करिएगा आप लोग। चलिए, जलोढ़ मृदा के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असत्य बताना है? तो देखिए ये भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल पे है, बिल्कुल सही है, अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी फोर्टी वन परसेंट उस पर है एरिया में। इसमें जैव पदार्थ नहीं पाए जाते, यही गलत है, इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। और ये बाकी ये सब सही है इसमें, ठीक। तो ये असत्य पूछा था तो ये सही है, इसमें नहीं पाए जाते कि मतलब है पाए जाते हैं, ठीक है, उसमें गलत दिया हुआ है।
देखिए इसमें फिर यहाँ पे मैचिंग में दिया हुआ है कि कौन सा मैच नहीं है, वन दिया हुआ है और वहाँ पे कौन से किस प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं। तो देखिए मानसूनी में ये साल वगैरह ये ठीक है, ये सब पाए जाते हैं, ठीक है। सदाबहार में आबनूस वगैरह, ठीक। अल्पाइन में नागफनी नहीं होता, नागफनी आपको पता है कि शुष्क क्षेत्र में जो मरुस्थल क्षेत्र है वहाँ पे पाए जाते हैं। अल्पाइन में आपके जैसे ये बर्च हो गया, ठीक है, बर्च हो गया, पाइन हो गया, ठीक है, ये सब चीज़ें हैं। मैंग्रोव ये सुंदरी, ये डेल्टाई क्षेत्र में सही है ये, ठीक है। पर्वतीय ढालों पर मृदा अपरदन को किस प्रकार नियंत्रित किया जा सकता है, तो वहाँ पे समोच्च रेखीय जुताई की जाती है, जिससे कि आपने देखा होगा उसमें आपको देखिए जो दिखता होगा कहीं कहीं आप अगर आप हिल एरिया में जाइए तो उस तरीके की जुताई आपको दिखती है वहाँ पे, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। एक नई जात की उत्पत्ति अचानक एक ही बार में होने वाले स्पष्ट और स्थायी बड़ी विभिन्नताओं के कारण होती है। यह सिद्धांत क्या कहलाता है, तो यह सिद्धांत कहलाता है एक जीन एक एंजाइम का सिद्धांत, ठीक, याद रखिएगा इस चीज़ को। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन असत्य है, तो ये देखिए इसमें असत्य, इसका जो उत्तर दिया हुआ है इसमें असत्य पूछा है, लेकिन जो उत्तर दिया हुआ है उसमें गलत है, इसका उत्तर जो दिया हुआ है गलत है। इसमें होना चाहिए जैसे सभी स्तनधारी असमतापी होते हैं, तो असमतापी तो होते ही नहीं, समतापी होते हैं, बर्ड और ये जो स्तनधारी हैं, ठीक, ये सब हो गए। समतापी और असमतापी थोड़ा सा समझिए। समतापी होते हैं जिनका जो खून क्या है वो अपना, जैसे उनका जब ये मौसम बदलता है ना, मतलब ठंडा गर्म होता है, तो उस हिसाब से वो अपने रक्त में भी मतलब <laughs> वो अपने तापमान को, जो बॉडी का टेम्परेचर है उसको भी गर्म कर लेते हैं, ठंडा कर लेते हैं, मतलब उसके हिसाब से वो अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर लेते हैं। लेकिन जो स्तनधारी प्राणी होते हैं या पक्षी वगैरह होते हैं, ये लोग नहीं करते हैं, ये एक सा ही मतलब बना रहता है, तो वो असमतापी कहलाते हैं, ठीक है। असमतापी और समतापी, ये सम, समतापी मतलब जो कर लेते हैं वो समतापी होते हैं, ठीक है, जो सॉरी जो नहीं कर पाते हैं वो असमतापी होते हैं। जैसे समतापी में क्या है, गर्म रक्त वाले होते हैं, तो गर्म रक्त में कौन कौन से आते हैं, पक्षी और स्तनधारी। असमतापी तो ये जो आपके सरीसृप हो गए, मछलियाँ हो गई, उभयचर हो गए, ये सब, ये सारे आते हैं आपके असमतापी में, ठीक है, तो याद रखिएगा, ठीक। समतापी मतलब गर्म रक्त, गर्म रक्त में कौन कौन आता है, ये मनुष्य और ये सब सारे चीज़ आते हैं, ठीक है, इसमें ये सारे लोग आते हैं, ठीक। तो ये इसमें जो आंसर दिया हुआ है इसमें केवल दो दिया है असत्य, जबकि चमगादड़ एक स्तनधारी पक्षी है, ये हमें सबको पता है, ठीक है, पक्षी नहीं है। तो ये इसमें जो आंसर जो दिया है केवल दो दिया हुआ है, लेकिन होना चाहिए था केवल एक, क्योंकि पहला वाला गलत है, ठीक है। असमतापी नहीं होते हैं, समतापी होते हैं, ठीक, ये चीज़ याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक पर्वतीय दर्रे का निर्माण तीस्ता नदी द्वारा किया गया, तो ये जेलेपला द्वारा किया गया, याद रखिएगा। नाथुला जो है ये तिब्बत और तिब्बत जाने का मार्ग जो है ये सिक्किम और तिब्बत के बीच का मार्ग ये नाथुला में ही है, जेलेपला, ठीक है। बाड़ालाचाला ये आपका हिमाचल में पड़ता है, मंडी और लेह के बीच में, ठीक है, बाड़ालाचाला याद रखिएगा। इसका करेक्ट आंसर तो जेलेपला है, ठीक है। इसके बाद बनिहाल आपका, बनिहाल दर्रा जो है ये आपका जे एन के में पड़ता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक गर्त प्रशांत महासागर में स्थित नहीं है? तो देखिए आटाकामा, एल्यूसियन और ये मेरियाना, मेरियाना तो सबसे अधिक है, ठीक है, ग्यारह हज़ार मीटर लगभग है इसकी गहराई, ठीक है। पोर्टोरिको ये अटलांटिक में पड़ता है, तो ये उत्तरी अटलांटिक में पड़ता है, ठीक, याद रखिएगा इस चीज़ को। नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें कौन सा है। देखिए बंदरगाह और प्रकृति कैसी है उनकी, तो मैच करना है बेसिकली, ठीक है। देखिए अब देखिए इसमें विशाखापट्टनम जो आपका ये प्राकृतिक बंदरगाह है, बिल्कुल मतलब करेक्ट मैच दिया हुआ है इसमें, ठीक है। और पारादीप आपका क्या है, ये पारादीप जो है आपका ये लेगून बंदरगाह है, ठीक। पारादीप आपका ये उड़ीसा साइड इधर पड़ता है, ठीक है। हल्दिया ये आपका वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल में ये नदमुख है, और ये कांडला ये ज्वारी है। तो ये मतलब याद रखिएगा, इस तरीके के प्रश्न बहुत मतलब मैचिंग में देता है, तो ये इसका करेक्ट आंसर बी होगा, ठीक। कथन, अभिकथन और कारण से संबंधित प्रश्न देखिए। समुद्र के किनारे के भागों पर दैनिक तापांतर कम होता है, समुद्र के, तो ये ये तो सही है, ठीक है, वहाँ पे दैनिक तापांतर कम होता है। भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में वार्षिक तापांतर बहुत अधिक होता है, तो ये गलत दिया हुआ है आपका, इसमें ए सही होगा और आर गलत होगा, ठीक है, ए सही होगा और आर गलत होगा इसमें से, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है, ए सही आर गलत। देखिए यहाँ पे मैच नहीं है पूछा है कौन सा, तो देखिए हॉर्सीकल्चर ये सही है, व्यापारिक स्तर पर उन्नत प्रजाति के घोड़ों का पालन। मोरीकल्चर ये आपका ठीक है, सहतूत की कृषि के लिए। एरोपोनिक बेसिकली ये एरोपोनिक है, ये पौधों को केवल जल में उगाना नहीं होता, एरोपोनिक जो हवा में पौधों का जो उगाते हैं वो, ये पौधों को जो केवल जल में उगाने के लिए वो हाइड्रो फाइटोलॉजी बोलते हैं, हाइड्रो फाइटोलॉजी, ठीक है। और पोमोलॉजी ये आपका ये फल विज्ञान है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं हम, देखिए यहाँ पे कौन सा गलत सुमेलित है पूछा है, ठीक है। इसमें देखिए ये झूम कृषि के बारे में बेसिकली स्थानांतरित जो कृषि होती है, स्लैश एंड बर्न जिसको बोलते हो आप लोग इंग्लिश में, वो उसके कृषि के बारे में पूछा है कि गलत सुमेलन। तो झूम ये उत्तर पूर्व में ठीक है, ये सही है। दीपा ये झारखंड में नहीं होता है, छत्तीसगढ़ में, अंडमान निकोबार और छत्तीसगढ़ में, ठीक। पोडू ये आपका आंध्र प्रदेश में और धावी ये आपका उड़ीसा में। इसके अलावा भी मैंने ताबड़तोड़ में पूरा पक कराया हुआ है, मतलब वर्ल्ड में कहाँ कहाँ क्या क्या बोला जाता है, स्थानांतरित कृषि का क्या नाम है, और अपने भारत में भी, ठीक है। जैसे आप राजस्थान में अगर पश्चिमी इधर राजस्थान में देखिए तो वालरे या वाल्टेरे बोला जाता है, ठीक है, वालरे, ठीक है। और जैसे मध्य प्रदेश में बेबर, ठीक है, बेबर या दहियार करके, दहियार, ठीक है, ये हो गया। इस तरीके से हिमालयन क्षेत्र में खिल बोला जाता है, खिल। तो ये सारा मैंने ताबड़तोड़ में करवा रखा है, देख लीजिए आप उसको, ठीक है, वो देखेंगे तो आपका सारा रिवीजन हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सी एक शुष्क कृषि पद्धति के लिए उपयुक्त नहीं है? तो देखिए जो चावल है उसको शुष्क नहीं चाहिए भैया, ये चीज़ आपको भी पता है, ठीक है, पानी इसकी बहुत अधिक मात्रा में चाहिए, ठीक। जनजातियों तथा उनसे गलत सुमेलन पूछा है, तो कुलामन ये फिलीपींस, ठीक है, लैप्स ये ठीक है, कुंग ये आपका दक्षिण अमेरिका नहीं है, ठीक है, कुंग आपका ये दक्षिण अफ्रीका में है, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका में, ठीक, और वेद्दा ये आपका श्रीलंका। ये सारा करवा रखा है मैंने ताबड़तोड़ में, सब देखिए आप, उसमें तीस बत्तीस वीडियो हैं, यही सब चीज़ करवा ही रखा है उसमें मैंने, ठीक है। दक्षिणी गोलार्ध में जलमंडल और स्थलमंडल के बारे में मतलब क्या विस्तार है, तो ये वाला सही है, करेक्ट, ठीक है, 81% है जल और स्थल जो है वो 19% है, जबकि नॉर्थ वाले में ये है, ठीक। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा, ये करेक्ट आंसर इसका बी होगा, ठीक है। और नॉर्थ वाला याद रखिएगा, जो मतलब उत्तरी गोलार्ध में, तो उत्तरी गोलार्ध वाला ये है, ठीक, सिक्सटी और फोर्टी परसेंट। कोपेन ने जलवायु वर्गीकरण में भारत के गंगा के मैदान को किस वर्ग में रखा है, तो सी डब्ल्यू जी में रखा है। इन्होंने बेसिकली जो पूरे विश्व को या मतलब भारत में भी औसत मासिक जो तापमान और वर्षण के आधार पर, यानी कितना वर्षा हो रही है और वहाँ का जो मासिक वो औसत तापमान है उसके आधार पर इन्होंने सभी लगभग क्षेत्रों को अलग-अलग उसमें वर्गों में बांट रखा है। तो ये गंगा के मैदान को सी डब्ल्यू जी में रखा है इन्होंने, ठीक है। ये ज्योग्राफी में आप लोग पढ़ते होंगे कोपेन वाला, ठीक है। गोल्डन फाइबर ऑफ बंगाल किसको बोला जाता है, तो जूट, जूट के मामले में बंगाल है भी, ठीक है, वहाँ पे उत्पादन भी प्रोड्यूस, प्रोड्यूसर है, मतलब वो अग्रणी, ठीक, ये याद रखिएगा। सही सुमेलित नहीं है इसमें पूछा है, तो देखिए केवलादेव घाना ये सही है, राजस्थान में है, ठीक है। इसमें देखिए ये वेदा, वेदा थांगल ये तमिलनाडु में है, ये रंगनाथिटू ये कर्नाटक में है, सलीम अली आपका ये मध्य प्रदेश में नहीं है, सलीम अली तमिलनाडु में है, ये पक्षी स्थल, ठीक, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। विश्व प्रसिद्ध मोका, मोका कहवा ये आपका यमन में पाया जाता है। यमन ये अरब प्रायद्वीप में ऐसा देश है, ऐसी कंट्री है जहाँ पे सबसे अधिक वर्षा यहीं पे पाई जाती है, ठीक है, इसीलिए कहवा हो भी जाता है यहाँ पे, नहीं तो होता भी नहीं। इसमें से कौन सी एक क्रेटर झील का निर्माण, मतलब ये उदाहरण नहीं है। क्रेटर झील क्या होता है बेसिकली, जैसे ये मान लीजिए यहाँ पे ये ज्वालामुखी कोई फूटा, ठीक है, तो यहाँ पे जैसे एक क्रेटर गड्ढा सा बन जाता है और बाद में मान लो यहाँ पे पानी भर गया, ठीक है, तो उसी को क्रेटर लेक पर बोलते हैं, ठीक, वो क्रेटर है वो, और उसी को उसमें जब पानी भर गया, मतलब स्थायी रूप से हो गया जैसे भी, तो उसको क्रेटर लेक बोलते हैं, ठीक। तो इसमें जो क्रेटर झील नहीं है वो है जिनेवा झील, ठीक है। बाकी ये लोनार झील ये आपका महाराष्ट्र में है, ठीक है। एवरनेस झील ये इटली में है, ठीक है। और टीटी का, टिटिकाका ये सबसे ऊंचाई, सबसे ऊंचाई पर नौकागम्य झील है ये टिटिकाका लेक, याद रखिएगा, ठीक है। पेरू और बोलीविया की सीमा पर है ये, और सबसे ऊंची नौकागम्य ये झील है, ठीक, याद रखना ये, ये भी एक महत्वपूर्ण जीके है। दक्षिण अफ्रीका के हाईवेल्ड से निकलने वाली यह नदी मकर रेखा को दो बार काटती है, तो कौन सी है? तो इनमें से कोई नहीं, ठीक है। लिम्पोपो है वो, लिम्पोपो जो मकर रेखा को काटती है। कांगो जा रही है आपके विषुवत रेखा को काटती है, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। नाइजर नदी को आपको तेल नदी भी बोलते हैं इसको, ठीक है। कौन सी नदी? तेल नदी, ठीक। तो ये चीज़ याद रखना। माही जो है वो आपका ये इधर जो भारत से जाती है कर्क रेखा, उसको दो बार काटती है, माही नदी, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए सम, संवत्सर दिया हुआ है और किस समय से उसकी गणना की जाती है ये दिया हुआ है इसमें। तो देखिए जैसे विक्रम संवत, आपको पता है कि विक्रम अभी जो शक संवत से भारत का वो चलता है पंचांग, तो ये शक संवत आपका सेवेंटी एट ईस्वी और विक्रम संवत ये आपका फिफ्टी एट ईसा पूर्व, याद रखना। गुप्त संवत्सर ये आपका तीन सौ बीस और कली ये आपका इतने ईसा पूर्व, इकतीस सौ दो ईसा पूर्व, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, इसके हिसाब से करेक्ट आंसर आपका ए बनेगा, ठीक है। चलिए ध्यान रखिएगा इसको, ठीक है। पुस्तक अलाइव द वंडर जिसमें सर्वप्रथम ब्लैक होल, ये ब्लैक होल की घटना सत्रह सौ छप्पन में हुई थी, ये बाईस, बाईस या तेईस, तेईस जून को, ठीक है, सत्रह सौ छप्पन में। इसी के एक साल बाद सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध होता है, ठीक है। तो ये हॉलवेल महोदय थे जिन्होंने ये घटना का जिक्र किया था, पता नहीं सही थी या गलत थी, लेकिन जितना ये बताया था उस हिसाब से पता नहीं सही था कि नहीं, लेकिन ये है कि घटना तो हुई थी, लेकिन जो इन्होंने ब्रीफ किया था उस तरीके से हुआ था या नहीं हुआ था ये किसी को पता नहीं। ईसाई धर्म में धर्मांतरित हिंदुओं को पैतृक संपत्ति में उत्तराधिकार प्राप्त करने का जो अधिकार दिया गया तो वो 1850 में एक एक्ट आया था, ये 21, ठीक है, 1850 का एक्ट था ये, एक्ट नंबर 21, ठीक है। निम्नलिखित समकालीन स्रोतों में से कौन सा एक खगोल शास्त्र एवं ज्योतिष शास्त्र के प्रति हुमायूं के अनुराग को चित्रित करता है, मतलब कि उसका एक तरीके से इंटरेस्ट को प्रदर्शित करता है, तो ये कानूनी हुमायूनी, ठीक है, इसमें ये इस चीज़ का मतलब पता चलता है, ठीक, तो याद रखिएगा ये, ठीक है। विजयनगर साम्राज्य से संबंधित कथन असत्य कौन सा है इसमें? देवराय ने एक दूत मंडल चीन में भेजा था, तो बिल्कुल सही है ये। हरिहर द्वितीय ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी, बिल्कुल ठीक है। हम्पी विजयनगर साम्राज्य की दूसरी नहीं पहली राजधानी थी ये, बाकी ये भी सही है, ये भी, तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी, ठीक, याद रखिएगा इसको। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है ये हम्पी वाला, ठीक है, याद रखिए ये असत्य है, बाकी सही है। देवराय द्वितीय ने अपनी सेना में मुसलमान लड़ाकों को भर्ती किया था, याद रखिएगा। चलिए, निज़ामुद्दीन जुनैद ये प्रसिद्ध वजीर था, किसका वजीर था ये? ये इल्तुतमिश का वजीर था ये बेसिकली, ठीक है। इल्तुतमिश इल्बारी वंश का था और गुलामों का गुलाम इसको कहा जाता है, ठीक है। इसके बारे में बहुत सारे फैक्ट्स हैं। देखिए दो तीन चीज़ें याद रखिएगा, मध्यकालीन भारत में आपको सल्तनत, एक तो सल्तनत काल, एक मुगल और एक विजयनगर, ये तीन तो आपको बेहतरीन तरीके से तैयार कर लेना है। मैक्सिमम प्रश्न यहीं से बनते हैं, इधर उधर से एक आध दो प्रश्न बन जाएंगे, लेकिन 90% जो मेडुअल हिस्ट्री से जो प्रश्न बनते हैं वो इन्हीं साम्राज्य, तीन साम्राज्य से बेसिकली बनते हैं, ठीक है। इनको अगर अच्छे से तैयार कर लेंगे तो आपका 90, 80, 90% प्रश्न आप उसमें से हल कर ले जाएंगे। ज़्यादा प्रश्न वैसे आता ही नहीं मेडुअल से, बहुत मतलब दो, एक दो तीन चार ऐसे रहेंगे, उसमें से जो जितना मतलब 90, 80, 90% आप हल कर ले जाओगे। यही तीन है जो महत्वपूर्ण है, बाकी तो सब हैं ही हैं, लेकिन यह है कि ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यहीं से प्रश्न बनता है, ठीक, ये चीज़ समझिएगा। तो इल्तुतमिश ये याद रखिएगा, इसके बारे में दो तीन चीज़ें बता देता हूँ। जैसे एक तो ये शुद्ध सोने के, ठीक है, तो ये निजामुद्दीन जुनैद जो है ये इल्तुतमिश का ये था, वजीर था, ठीक है। इसके बारे में बहुत सारा आप लोग मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, फैक्ट्स हैं। तुगलक वंश सबसे अधिक समय तक जो सल्तनत काल में राज किया था जिसने, वो तुगलक वंश ही है, लगभग 94 वर्ष, ठीक है। और सबसे कम में कौन आता है तो वो याद रखिएगा खिलजी वंश है, वो मात्र 30 वर्ष ही रहा है, ठीक। तो ये चीज़ें याद रखिएगा, बेसिक चीज़ें हैं, मतलब काफ़ी फैक्ट चीज़ें हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं तीसवां, सिंध विलय कब हुआ था या किसके समय, मतलब वो कौन सा गवर्नर जनरल था, तो याद रखिएगा अठारह में हुआ था और ये लॉर्ड एलनबरो था उस समय। ऐतिहासिक स्रोतों के अनुसार महापद्मनंद, ये महापद्मनंद जो है वो नंद वंश का संस्थापक भी, ठीक है, याद रखिएगा। ये बताया कि महापद्मनंद के उत्तराधिकारियों की संख्या आठ थी, तो किसके अनुसार ये बताया गया, तो ये पुराणों और बौद्ध ग्रंथों में ये बताया गया है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है, ठीक है। महापद्मनंद बेसिकली याद रखिएगा, जैसे महापद्मनंद का जो उत्तराधिकारी, अंतिम उत्तराधिकारी कौन था, घनानंद, जिसको कि चंद्रगुप्त ने हरा करके मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी, ठीक। तो याद रखिएगा वो भी एक मतलब महत्वपूर्ण चीज़ है, फैक्ट है, उसको भी ध्यान में रखिएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसमें वंश रियासत दी गई है या राजवंश कह सकते हैं, और उसमें पूछा है कि संस्थापक या शासक कह सकते हैं एक तरीके से, ठीक है। अगर शासक की बात करें तो शासक में जैसे वाकाटक का ये प्र, प्रवरसेन प्रथम ठीक है, राष्ट्रकूट का दंती दुर्ग ठीक है, दंती दुर्ग ने हिरण्यगर्भ नामक एक यज्ञ किया था, तो ये महत्वपूर्ण फैक्ट याद रखिएगा, हिरण्यगर्भ, ठीक है। ये राष्ट्रकूट का संस्थापक भी है, तो याद रखिएगा। ये पल्लव में सिंह विष्णु, ये भी सही है, बिल्कुल ठीक है। चालुक्य में देखिए तीन, इसकी तीन शाखाएं मानी जाती हैं, तीन शाखाएं थी, ठीक है। तो एक तो कल्याणी के चालुक्य, ठीक है, कल्याणी के चालुक्य, फिर एक बादामी या वातापी कह सकते हो, दोनों एक ही चीज़ है, वातापी, ठीक है, ये हो गए, और एक वेंगी के चालुक्य, तो ये तीन थी चालुक्य के, ठीक है। तो ये वाला जो है ये राजराज प्रथम इसके शासक नहीं थे, याद रखिएगा, ठीक है। ये राजराज तो ये चोल वंश के शासक थे, ठीक है, किसके, चोल वंश का, ये मतलब काफ़ी महत्वपूर्ण शासक था राजराज प्रथम, जिसने कि इधर काफ़ी मतलब महत्वपूर्ण उपलब्धियां हासिल करी थी, तो ये चीज़ याद रखिएगा। जैसे अभी ये चोल वंश का एक याद चीज़ याद रखिएगा, विजयालय, विजयालय ने इसकी स्थापना की थी, ठीक, संस्थापक। आप बताइएगा, एक प्रश्न पूछता हूँ मैं आपसे, कमेंट करिएगा आप, काकतीय वंश का जो संस्थापक कौन, काकतीय वंश, ठीक है। चलिए अभिकथन और कारण से संबंधित दो प्रश्न देखिए। पहले मतलब ये तैंतीसवां, दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक, मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था प्रश्न में कि ये जो दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक किसको मानते थे, तो इल्तुतमिश को। क्यों? क्योंकि इसने इक्ता प्रणाली की शुरुआत करी थी, ठीक है, सैन्य व्यवस्था पर इसने काम किया था और इसने मुद्रा प्रणाली, मैंने बताया था ना कि इसने जो शुद्ध अरबी सिक्के चलाए थे, ठीक है, चांदी का टका, ये सब चीज़ें, ठीक, तो ये याद रखिएगा। तो इस वजह से इसको दिल्ली सल्तनत का जो है वास्तविक संस्थापक माना जाता था। इसी ने जो है लाहौर से दिल्ली भी ट्रांसफ़र करी थी राजधानी, ठीक है, पहले लाहौर में थी, कुतुबुद्दीन ऐबक लाहौर में अपनी राजधानी बना के रखा था, लेकिन ये इल्तुतमिश ही था जो कि लाहौर से दिल्ली लेकर आया था, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। तो इसमें ये ए इसका करेक्ट आंसर होगा, दोनों सही हैं और आर जो है ए की सही व्याख्या भी कर रहा है। दिल्ली का वह प्रथम सुल्तान कौन था जिसने राजस्व संबंधी सिद्धांत की स्थापना की थी? तो याद रखिएगा बलबन। बलबन की उपाधि थी उलूग खां, ठीक है, उलूग खां की उपाधि थी, ठीक है। ये रक्त और लौह की नीति याद रखिएगा, इसने रक्त और लौह की नीति अपनाई थी, ठीक। इसी ने सजदा पैबोस प्रारंभ किया था। ये दीवाने अर्ज जो कि सैनिक विभाग का था वो था, उसको एक मतलब नया एक स्थापित किया था उसने विभाग, ठीक है, दीवाने अर्ज याद रखिएगा, ठीक है। इसने तुर्कानी चह तुर्काने चहलगानी, जिसको जिसमें कि चालीस होते थे लोग जो एक तरीके से समिति का कार्य करती थी, है ना, वो उनकी सहायता स्थापित किसने किया था? स्थापित किया था इल्तुतमिश ने, लेकिन ये समाप्त कर दिया था बलबन ने, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक। चलिए तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, तो इसमें बलबन ही है, ठीक। चलिए बहुत सारे बहुत सारे फैक्ट हैं, अगर मैं बहुत सारा <laughs> फैक्ट बताऊंगा ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। जो कुछ इंपॉर्टेंट रहते हैं या कुछ जो याद आ गया मैं वो चीज़ें आपको बता देता हूँ, ठीक है। निम्नलिखित में से किस एक रचना में अमीर खुसरो ने अलाउद्दीन को विश्व का सुल्तान कहा? तो याद रखिएगा ये सारी जो है जैसे नूह सिपहर, आसिका, ये खजाइन उल फतूह, ये सब जो है ये अमीर खुसरो की ही रचना है। तो खजाइन उल फतूह में उसने विश्व का सुल्तान कहा है इसको, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी को, ठीक है। ये द्वितीय सिकंदर सानी की उपाधि भी इसने धारण करी थी, ठीक है। इसने काफ़ी सारे मतलब सुधार किए थे जब ये आया था, धर्म पर इसने राज्य की स्था वो प्रभ, उसकी स्थापना करी, ठीक है, यानी कि धर्म पर प्रभाव रहा, धर्म को अपने ऊपर नहीं हावी दिया, हावी होने दिया। इसी ने धर्म <laughs> धर्म पर जो है एक तरीके से अपने हिसाब से चलाया इसने, राज्य का उस पर प्रभाव रखा, ठीक है। देखिए निम्नलिखित में से किस एक ने हजार सितून मंदिर यानी हजार खंभों वाला जो महल था उसकी निर्माण उसका निर्माण किसने करवाया था? तो ये अलाउद्दीन खिलजी ने ही करवाया था, ठीक है। इसके और भी रहे हैं जैसे जमायत खाना मस्जिद है, ठीक है, ये भी याद रखना, ठीक है। हौज खास श्रीनगर इसने बसाया था। मंगोलों के जब मंगोलों ने आक्रमण किया था तो इसने सीरी में जब मतलब सीरी को ये अपना राजधानी बनाया और वहीं पे इसने उसकी सुरक्षा करी, ठीक है, याद रखना। इसने नगद व्यवस्था प्रारंभ किया, नगद वेतन, ठीक है, सैनिकों को, घोड़ों को दागने की प्रथा इसने शुरू करी, तो ये बहुत सारे काम करा इसने, ठीक है। घरी कर, चराई कर इसने कुछ नए वो भी लगाए, कर भी लगाए, ठीक है। इसने बहुत सारे दीवाने रियासत, दीवाने रसाल रसातल, ये सब विभाग इसने बहुत सारे खोले, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें करी इसने, बहुत सारा काम किया था इसने, ठीक, याद रखिएगा। चलिए बाजार प्रणाली को इसने मतलब नियंत्रित करा था, ये भी एक है, ठीक। आप बताइएगा बाजार प्रणाली को नियंत्रित करने वाला कौन सा अधिकारी था, कमेंट करिएगा।
निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? तो देखिए, दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों में सर्वाधिक विस्तृत साम्राज्य अलाउद्दीन खिलजी का, अलाउद्दीन खिलजी का नहीं था भैया, ठीक है, तुगलक का था, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक का था, और उसी ने अकाल संहिता भी बनवाई थी। तो इसमें सत्य पूछा है तो केवल दो होगा, ठीक है, याद रखिएगा, तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, ऐसा राजा जो कि पढ़ा लिखा जिसको मूर्ख बोलते थे इस तरीके से, क्योंकि चाहे इसका भाग्य दुर्भाग्य कहिए, जो इसने काम किए वो सब उल्टे पड़ गए, चाहे वो राजधानी परिवर्तित करी हो इसने, दिल्ली से दौलताबाद लेकर गया हो, या इसने दोआब में कर वृद्धि करी और सूखा पड़ गया, ठीक है, खुरासान <laughs> खुरासान जो इसका युद्ध वो था, अभियान था, वो उल्टा पड़ गया, मतलब बहुत सारी चीज़ें ये करा और वो सब चीज़ें इसके विपरीत हो गई, ठीक। चलिए, फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित दीवानी इस्तिहाक, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु के बाद ये फिरोज शाह तुगलक ही बना था, ठीक। तो उसके ये क्या था, ये दीवान इस्तिहाक बेसिकली ये पेंशन विभाग था, ये रोज़गार दफ्तर भी उसने खोला था, ठीक, और एक खैराती अस्पताल भी खोला था उसने, ये सब चीज़ें उसने खोला था। फिरोज शाह तुगलक जो है जजिया, खुम्स, जकात और ये तीन चार कर छोड़ के बाकी जितने भी और आलतू फालतू कर हुआ करते थे उनको सबको इसने समाप्त कर दिया था, ठीक है। ये इसने सिंचाई कर भी लगाया था इसने, हक ए सर्व जिसको बोलते हैं, एक बटा दस भाग, याद रखिएगा। जो जो चीज़ मैं बता रहा हूँ अगर पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो नोट कर लीजिएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसमें मिलान करने के लिए लेखक दिया है और यहाँ पे आश्रयदाता कि किसने किसको संरक्षण दिया था। तो देखिए जैसे इसमें कुछ भी अगर पता हो तो आप मैच करिए पहले। जैसे आप देखिए इसमें बाणभट्ट हर्ष के समय पर, ठीक है, हर्षचरित बाणभट्ट ये आपको याद होगा, तो हर्ष के समय पर रहा ये, तो यानी डी का वन देखिए कहीं पे दो जगह है, बाकी आप दो ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आपको हरिसेन अगर समुद्रगुप्त से मैच कर पा रहे हैं तो आप देखिए बी का टू, बी का टू कहाँ पे है, एक ही में यहाँ पे है और आपको करेक्ट आंसर मिल गया। दो आपने मैच कर लिए, करेक्ट आंसर आपको मिल गया। हेमचंद्र कुमारपाल चरित, ठीक है, कुमारपाल चरित, कुमारपाल के समय पर, तो ये कुमारपाल चरित याद रखना, ठीक। और बाकी ये जयदेव जो है ये लक्ष्मण सेन, ठीक। तो इस तरीके से आप इन प्रश्नों को एलिमिनेशन के मेथड से निकाल सकते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य का पश्चिम भारत में प्रभाव था, ऐसा किस अभिलेख से सिद्ध होता है? तो देखिए अब इसको थोड़ा सा अगर आप कॉमन सेंस लगाएंगे तो बहुत आसानी से कर, कर पाएंगे, अगर आपको नहीं भी पता है तो भी, लेकिन थोड़ा सा लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। जैसे अब मेहरौली स्तंभ आपको पता है कि कहाँ पे है, इस मेहरौली स्तंभ, मेहरौली मतलब दिल्ली में है, ठीक है। तो ये पश्चिम तो होगा नहीं, बेसिकली नॉर्थ में काउंट होता है, ठीक है। अगर आप खारवेल का नाम लेंगे तो खारवेल किधर पड़ता है, पूर्व में आपका इधर उड़ीसा कलिंग साइड में है ना, तो खारवेल आप पूरब में हो गया, तो ये दो ऑप्शन आप ऐसे एलिमिनेट कर सकते थे। पुलकेशिन द्वितीय ऐहोल अभिलेख पता है कि भैया पुलकेशिन ये दक्षिण का राजा था, तो यानी कि ये चीज़ तो दक्षिण में हो गई और ये बात कर रहा है पश्चिम का। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आप इस तरीके से चीज़ों को अगर प्रश्न नहीं आता है तो भी आप अगर थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे या थोड़ा सा दिमाग <laughs> दिमाग के घोड़े दौड़ाएंगे तो ये कर सकते हैं। तो बचता है आपके पास सिर्फ रुद्रा रुद्रदामन का ये जूनागढ़ अभिलेख, ठीक, तो ये पश्चिम में है भी, ठीक है। तो इसी तरीके से प्रश्नों को हल किया जाता है जैसे, और यही ऐसे प्रश्न होते हैं जो डिफरेंस पैदा करते हैं कि आप सिलेक्शन के नज़दीक आएंगे या दूर जाएंगे, ठीक है।
मीमांसा दर्शन के अनुसार प्राणी के मोक्ष प्राप्त करने का संभावित मार्ग क्या है? तो भैया मीमांसा कर्म मार्ग की बात करता है, ठीक है। मीमांसा में भी जैसे एक पूर्व मीमांसा जिसके प्रवर्तक कौन थे? जैमिनी, ठीक है, जैमिनी याद रखिएगा। और एक उत्तर मीमांसा जिसके की प्रवर्तक बादरायण को मानते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा, फैक्ट चीज़ है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पाल वंश के बारे में कुछ कथन दिए गए हैं, पूछा है इसमें से सत्य कौन सा है। तो देखिए पाल वंश का संस्थापक गोपाल था, ये 750 से 770 बिल्कुल सही है, ठीक है। वह बौद्ध धर्म का अनुयायी था, तो ठीक है, वो बौद्ध धर्म का अनुयायी था, बिल्कुल ठीक है, कोई इसमें डाउट नहीं है। अरब यात्री अब्दुल रज्जाक ने पाल साम्राज्य को शक्तिशाली बताते हुए रूहमा कहा था। देखिए इसमें दो चीज़ें हैं, एक तो अब्दुल रज्जाक जो है ये फारस का यात्री था, ठीक है, फारस का दूत था एक तरीके से, और वो कहाँ से कहाँ आया था? वो पाल वंश में तो आया ही नहीं था, वो वो आया था कहाँ पे? विजयनगर साम्राज्य में आया था। किसके टाइम पे आया था? तो वो देवराय द्वितीय के टाइम पे आया था, ठीक है, देवराय सेकंड के समय पे आया था। तो ये चीज़ याद रखिएगा। और ये तो फिर ये किसने कहा था? तो ये किसने कहा था? ये कहा था आपका जो सुलेमान आया था, ठीक है, सुलेमान, सुलेमान आया था, उसने ये सारी चीज़ें कही थी, ठीक है, रूहमा कहा था, ठीक, याद रखिए। तो इसके कर, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, सही पूछा था तो वन एंड टू, ठीक है। एलोरा का प्रसिद्ध कैलाश मंदिर बहुत शानदार मंदिर है, कभी मौका मिले तो आप जाइएगा ज़रूर इसको देखने, ठीक है। ऐसे मंदिरों को देखना चाहिए, जो कला है अपने भारतीय कला संस्कृति है, ठीक है, स्थापत्य कला है, उनको ज़रूर देखिए आप, ठीक है। इस तरीके के मंदिर आपको भगवान मतलब <laughs> पता नहीं आगे मतलब भविष्य में बनेगा नहीं बनेगा, लेकिन बहुत शानदार मंदिर है ये, ठीक है, जिस तरीके से इसको बनाया गया है। ये पहली बात तो इसकी खासियत याद रखिएगा, ये बेसर शैली में बना हुआ है, ठीक है। मंदिर निर्माण की जो कलाएँ हैं, एक जैसे बेसर शैली हो गई, ठीक है, और अमरावती शैली हो गई, ठीक, नागर शैली। तो नागर शैली जो आपकी इधर पड़ती है उत्तर में, मतलब ये मान लीजिए ये जैसे ये भारत का नक्शा है ये, ठीक है, तो ये यहाँ पे आपका ये उत्तर वाला जो पार्ट है, ठीक है, वो नागर शैली, ठीक है, और बीच वाला जो पार्ट पड़ता है आपका वो आपका बेसर शैली, और दक्षिण में आपका क्या पड़ता है, द्रविड़ शैली, ठीक, ये याद रखिएगा, ठीक है। द्रविड़ शैली में जो नीचे और जो मंदिर बने हैं वो सब द्रविड़ शैली वाले हैं दक्षिण भारत में, ठीक, तो ये याद रखिएगा। किस इसमें पूछा क्या था कि किसने बनवाया है, तो ये राष्ट्रकूट वंश का ये जो शासक है कृष्ण प्रथम ने बनवाया है, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। कृष्ण ये जो राष्ट्रकूट वंश था ये किस किसने इसकी स्थापना की थी, तो इसके पहले ही थोड़ी देर पहले बताया था, दंती दुर्ग ने किया था, ठीक, दंत दुर्ग याद रखना। अमोघ वर्ष ये नृपतुंग, इसको याद रखिएगा, ये भी वही सब हैं ये, ठीक है, प्रवरसेन, कृष्ण तृतीय, ये सारे ही राष्ट्रकूट के हैं। अमोघ वर्ष के बारे में याद रखिएगा, अमोघ वर्ष जो है ये नृपतुंग की वो ली थी इसने, ठीक है, नृपतुंग भी कहा जाता था इसको, क्या कहा जाता था, नृपतुंग, ठीक है, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण फैक्ट है ये, हो सकता है कि आप पूछ लिए, ऐसा कुछ ये नहीं है, ठीक, तो याद रखिएगा।
तो ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चोल प्रशासन में वेल क्या था? तो वेल ये क्या था? ये ब्राह्मणों, ये भूमि मापन की ये इकाई थी चोल प्रशासन में, ठीक है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक संविधान के मूल मूल ढांचे का भाग नहीं है? देखिए मूल ढांचा कब ये डिसाइड हुआ था? तो 1973 में डिसाइड हुआ था, ठीक है। तो ये एक चीज़ ध्यान रखना कि ये बाद में भले इसको, इसके उत्तर के हिसाब से अगर देखा जाए तो वैसे तो सारे ही इसमें लगते हैं। देखिए आप पढ़िए तो आपको लगेगा कि यार ये तो सारे ही मूल ढांचा का सिद्धांत है, ठीक ठीक है। तो इसमें देखिए पैंतालीसवां वाला जो क्वेश्चन है, इसमें देखिए युक्त, युक्तता का सिद्धांत हो गया, विधि का शासन हो गया, न्यायपालिका कार्यपालिका के मध्य जो है शक्तियों का पृथक्करण, ये सभी क्या है मूल ढांचे के आपके ये हैं, भाग हैं, ठीक है। लेकिन ये समाजवादी राज्य जो है ये मूल ढांचे का भाग नहीं है। समाजवादी शब्द बयालीसवां संविधान संशोधन जो हुआ था उसके तहत ये जोड़ा गया था 1976 में, ये याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा जैसे आपका विधि का शासन हो गया, ये हो गया, ठीक है, संप्रभुता हो गया, पंथ निरपेक्षता हो गई, संविधान की सर्वोच्चता हो गया, ठीक है, ये न्यायपालिका की स्वतंत्रता, ये सब जो है आपके मूल ढांचा है, ठीक है। तो मूल ढांचे का कॉन्सेप्ट आया था 1973 में जो केशवानंद भारतीवाद हुआ था उसमें कि संसद जो है वो मूल ढांचे को छोड़ करके संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकती है, ठीक, ये चीज़ याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फटाफट। किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय राष्ट्रपति को पॉकेट वीटो का मतलब शक्ति प्रदान की गई है? तो ये अनुच्छेद 111 में है, ठीक, ये याद रखिएगा पॉकेट वीटो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। क्या विचार करना है भैया? मूल संविधान में शिक्षा का अधिकार मूल अधिकार के अंतर्गत नहीं था, तो बिल्कुल ठीक है, नहीं था, ये तो बाद में जोड़ा गया है, ठीक। एट्टी सिक्स्थ जो ये हुआ था ये संविधान संशोधन, इसी में जो है ये घोषित किया गया। तो ये कथन मतलब क्या पूछा है इसमें, सत्य पूछा है ना, तो इसका जो आंसर होगा ये दोनों कथन सही है, एकदम मतलब सही है, एग्जैक्ट, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नीचे दिए गए अभिकथन और कारण देखिए। भारतीय संविधान निर्माताओं का लक्ष्य भारत में एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना था, तो ठीक है, बिल्कुल सही है, क्योंकि भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्वों को शामिल किया गया था, ठीक है। तो इसमें जो है ये दोनों मतलब इसकी वजह से नहीं है, ये कारण नहीं है इसका सही कथन, इंडिपेंडेंटली दोनों सही हैं, ठीक है, स्वतंत्र रूप से। तो ये ए और आर दोनों सही हैं, किंतु जो है ये इसकी आर ए की व्याख्या नहीं करता है, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। अनुच्छेद एक के अंतर्गत राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने का अधिकार है, तो ये बिल्कुल सही है, परामर्श करने का अधिकार है। राष्ट्रपति इस अनुच्छेद के अंतर्गत न्यायालय द्वारा दिए गए परामर्श को मानने के लिए बाध्य है, तो ये बाध्य नहीं होता है, ठीक है। इसमें याद रखिएगा ये बाध्यता नहीं होती और ना ही सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोई बाध्यता होती है कि वो अगर राष्ट्रपति सलाह मांग रहे हैं किसी विषय पर तो वो सलाह देने के लिए बाध्य नहीं है, और ये सलाह देने के बाद राष्ट्रपति भी बाध्य नहीं है कि माने या ना माने, ये इनके ऊपर है, ठीक। तो ये कथन दोनों ही सही हैं, ये मतलब मानने के लिए बाध्य है, ये एक पहला, ये दूसरा वाला गलत है, इसमें सत्य पूछा है तो ये पहला वाला कथन सही है, बाकी दूसरा गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्टॉक मार्केट में होने वाले घोटालों की जांच के लिए निम्नलिखित में से कौन सी संस्था कार्य करती है? तो याद रखिएगा ये S F, S F I है, ठीक। ये इसकी स्थापना 1 अक्टूबर 2003 को हुई थी, ठीक है। सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन संस्था का गठन किया गया था, ठीक। ये चीज़ याद रखिएगा, थोड़ा नया सा क्वेश्चन है, फैक्ट एकदम ध्यान रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान संशोधन विधेयक संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग-अलग साधारण बहुमत से, साधारण बहुमत से कभी नहीं होता है, ठीक है, संविधान संशोधन विशेष बहुमत से, तो पहला गलत हो गया। संविधान संशोधन विधेयक पर दोनों सदनों के गतिरोध की स्थिति में राष्ट्रपति अनुच्छेद 108 के तहत संयुक्त अधिवेशन बुला सकते हैं, तो बिल्कुल नहीं बुला सकते हैं, ये अनुच्छेद सही लिखा हुआ है, लेकिन वो संविधान संशोधन विधेयक पर नहीं आ सकता है, ठीक है। सामान्य विधेयक कोई होगा, ठीक है, उस पर आ सकता है, लेकिन संविधान संशोधन विधेयक पे नहीं आ सकता है, ठीक है, और कोई होगा विधेयक उस पर आ सकता है, ठीक। तो इसमें पूछा है कि सत्य, तो दोनों गलत है, ठीक है, ना तो एक ना तो दो। भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार भारत में रहने वाले नागरिकों के साथ विदेशियों को भी प्राप्त है? तो देखिए इसमें एक ट्रिक है एक तरीके से, इस ट्रिक को याद रखिएगा, ठीक है। इसमें याद रखिएगा, पहले भी मैं बता चुका हूँ कि 15, 16, 19, 29 और 30, ये जो 4-5 हैं इनको छोड़ करके, ठीक है, इसके अलावा जो अन्य हैं वो सभी को प्राप्त हैं, चाहे वो भारतीय नागरिक हों और चाहे वो आपके विदेशी हों। लेकिन जो 15 में है, जो 16 में है, जो 19 में है, जो 29 में है, जो 30 में है, ये सारे जो मौलिक अधिकार हैं ये सिर्फ और सिर्फ नागरिकों को ही प्राप्त हैं, जो भारतीय नागरिक हैं उन्हीं को सिर्फ प्राप्त हैं। तो देखिए इसमें से अब अंदाज़ा लगा लीजिए आप इसी तरीके से, विधि के समक्ष समता ये कौन सा है, ये 14 के अंतर्गत आता है, तो ये भी प्राप्त है, ठीक। धर्माचरण की स्वतंत्रता ये भी 25-26 में आता है, ठीक है, 25 से 28 के बीच में, तो ये भी है प्राप्त, ठीक है। विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता ये अब आपका इसमें आता है उन्नीस ए में, ठीक है, उन्नीस ए में, वन ए में, मतलब उन्नीस वन ए में। तो ये क्या है, ये आपको मैंने अभी बताया कि 15, 16, 19, 29, 30, ये 19 में जो भी है वो सिर्फ नागरिक को। तो इसमें पूछा क्या है कि भारतीयों के साथ साथ, मतलब नागरिकों के साथ साथ विदेशियों को भी प्राप्त है, तो ये दोनों प्राप्त हैं, ये वाला नहीं प्राप्त है, ये सिर्फ नागरिक, भारतीय नागरिक को प्राप्त है, ठीक। तो ये 1 और 2 हो गया, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी, ठीक। इस तरीके से चीज़ों को याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अभिकथन और कारण से संबंधित प्रश्न है। भारतीय संविधान व्यक्ति की स्वतंत्रता तथा सामाजिक हितों के बीच संतुलन स्थापित करने का प्रयास करता है, बिल्कुल ठीक है। भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए मूल अधिकार अबाध हैं, उन पर किसी भी प्रकार का प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता, तो ये गलत है, उन पे युक्त युक्त प्रतिबंध लगाया जा सकता है, ठीक है। तो ए सही आर गलत, ये इसका सी वाला करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। एक संसद सदस्य की सीट को रिक्त घोषित किया जा सकता है यदि वह सदन से लगातार कितने दिनों तक, साठ दिनों तक, यानी कि दो महीने। अगर इससे ज़्यादा दिन वो बिना बताए और इससे गायब है तो उसकी सदस्यता जो है वो सदन से, मतलब उसकी सदस्यता समाप्त की जा सकती है, सीट को रिक्त घोषित किया जा सकता है, ठीक। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? देखिए सूफी सिलसिलों में नक्शबंदिया सबसे कट्टरवादी सिलसिला, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है। नक्श जो नक्शवादी थे ये नक्शबंदी, ठीक है, ये बहुत ही कट्टरवादी थे। और इसमें बोल रहा है कि शेख अहमद सरहिंदी इस सिलसिले के प्रसिद्ध संत थे, तो बिल्कुल मतलब सही है ये दोनों कथन, एकदम फिट बैठ रहा है ये दोनों, ठीक, याद रखिएगा, ये याद रखिएगा इसमें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। शेख अहमद सरहिंदी का नाम याद रखिएगा, ये प्रसिद्ध संत थे इसके। इसकी स्थापना अगर पूछा जाए जैसे मान लो तो ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, एक चीज़ और याद रखिएगा, ये जो नक्शबंदी ये है ना सिलसिला, इसी के जो औरंगजेब था ये इसी का फॉलोअर था, ठीक, इसको मानता था ये सूफी सिलसिला को, याद रखिएगा। वन एंड टू इसके दोनों सही हैं। सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। देखिए इसमें इस तरीके के प्रश्न बहुत पूछता है और हम अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए जैसे शेख निजामुद्दीन औलिया को महबूबी इलाही कहा जाता है, तो ए का थ्री अगर आपको पता है तो आप आंसर लगा सकते हैं, थोड़ा छोटा कर लेते हैं तो दिख जाएगा ये, ठीक है। शेख ये निज़ामुद्दीन औलिया को महबूब इलाही कहा जाता है, तो ए का थ्री आप यहाँ पे, यहाँ पे और ये वाला, ये वाला आप एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक। शेख सलीम चिश्ती को अकबर ने शेख उल हिंद कहा था, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। बी का वन, अगर बी का वन इसमें मिल गया तो आप इसको करेक्ट आंसर लगा के आगे बढ़ सकते हैं, ठीक। महबूब इलाही जो है ये आपको महबूब इलाही औलिया को कहा जाता था, ठीक है। मैंने क्या बता दिया, हाँ वही तो ठीक है, वो तो सही है। शेख उल इस्लाम, शेख उल इस्लाम ये बहाउद्दीन जकारिया, ठीक है, इनके ये मतलब डी का फोर ये बिल्कुल सही है। और सी का टू ये जो शेख नसीरुद्दीन महमूद, ये इनको चिराग दहलवी कहा जाता था, ठीक, याद रखिएगा। इस तरीके से डी इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए इनमें से कौन सा जो है विदेशी या, यात्री जो है विजयनगर की यात्रा नहीं की थी उसने। देखिए बारबोसा भी आया था, डोमिंगो पायस भी आया था, ये सब कृष्णदेव राय के टाइम पे आए थे, याद रखिएगा, कृष्णदेव राय के टाइम पे ये सब आए थे। नूनीज भी आया था, ठीक है। रॉल्फ फिंच जो है ये नहीं आया था। ये सब देखिए ये, ये तो पुर्तगाली है, नूनीज इसमें से अलग था, ये इतावली था ये, ठीक। बाकी ये रॉल्फ फिंच ये ब्रिटिश था ये, ठीक है। तो ये विजयनगर की यात्रा इसने नहीं करी थी, याद रखिएगा, ठीक, रॉल्फ फिंच का नाम याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस संधि की एक संधि का परिणाम यह हुआ कि मराठा छत्रपति केवल नाम मात्र का राजा रह गया। तो ये जो सगोला की संधि हुई थी, संगोला की संधि, बेसिकली इसी में ये हुई थी 1750 में, और इसी में ये सारी चीज़ें हुई थी कि ये जो पेशवा थे ना, इनको मतलब सारी एक तरीके से वो दे दी गई शक्ति जो है वो मराठा शक्ति ये इनको प्रदान हो गई, प्राप्त हो गई। और मराठा छत्रपति सेवा सिर्फ नाम के राजा रह गए वो, ठीक है। तो ये सगोला की संधि याद रखिएगा, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सी एक घटना चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंधित नहीं है? कब हुआ था ये भैया? तो ये 1799 में हुआ था, याद रखिएगा। इसमें टीपू सुल्तान की मतलब मृत्यु हो गई थी, ठीक है, और अंग्रेज़ों ने मैसूर पर आधिपत्य कर लिया था। तो ये अब इसमें देखिए टीपू, ये देखिए इसमें पूछ रहा है कि कौन-कौन सी घटनाएँ हुई थी इसमें, इससे संबंधित। तो टीपू द्वारा नेपोलियन को पत्र व्यवहार किया गया था, ये ठीक है, बिल्कुल सही है, ठीक है। वेलेजली को मार्क्विस की उपाधि मिली थी, बिल्कुल ठीक है। और इसमें मैंने बताया कि टीपू की मृत्यु भी हो गई थी। बस हुआ नहीं था कि प्रत्यक्ष नियंत्रण में नहीं लिया था, ठीक है, मैसूर को, ये चीज़ याद रखिएगा, प्रत्यक्ष नियंत्रण नहीं लिया था। क्यों? क्योंकि ये जो यहाँ पहले जो अड्यार वंश जो कि मैसूर पे तो इन, इसने हैदर अली ने कब्जा कर लिया था एक तरीके से, ठीक है, ये उसने अपना राज्य स्थापित कर लिया था, अड्यार वंश का शासक था पहले, ठीक है, उसको हटा करके ये बन गया था। तो अड्यार वंश को ये सौंप दिया था उस समय चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद। ये तो बाद में नियंत्रण लिया, ठीक है, बाद में जब हुआ तो मैसूर चला गया, फिर ये सहायक संधि और इन सब चीज़ों में वो उसमें मतलब मिला लिया था, ठीक, याद रखिएगा। वांडीवास का युद्ध किनके किनके बीच हुआ था? तो याद रखिएगा ये 1760 में अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य हुआ था, बड़ा ही निर्णायक युद्ध रहा है, ठीक है। वही सेम निर्णायक युद्ध अंग्रेजों और पुर्तगालियों के बीच में हुआ था, बेदरा का युद्ध, ठीक है, बेदरा का युद्ध सत्रह सौ उनसठ में। तो ये दोनों ही युद्ध ऐसे थे कि मतलब एक तरीके से ब्रिटिश जो ईस्ट इंडिया कंपनी सी थी और उनका आधिपत्य हो गया एक तरीके से, क्योंकि और जो अदर जो ये यूरोपीय कंपनियां थीं, जैसे ये पुर्तगाली थे, ये तो पहले ही आए थे, फिर फ्रांसीसी, इनको सबको मतलब इसी दोनों <laughs> युद्ध में इनको धकेल दिया पीछे, ठीक है, और ये अब फिर इनका एक तरीके से वर्चस्व स्थापित हो गया, ठीक। तो ये चीज़ याद रखिएगा, इसका जो करेक्ट आंसर है वो ये होगा बी, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं नेक्स्ट प्रश्न। देखिए इसमें सूची मैच करना है, योजना और उसका मतलब ईयर कब कब स्टार्ट हुआ है, ठीक है। तो देखिए प्रधानमंत्री जनधन योजना ये आपका 2014 में शुरुआत हुई थी 28 अगस्त को, ठीक है, ये ध्यान दीजिए। मुद्रा बैंक योजना ये आपका दो नौ मई दो हज़ार पंद्रह को, ठीक, ये 9 मई नहीं है, 2015 में ही है लेकिन मई में नहीं है, ठीक है, ये 8 अप्रैल है ये, ठीक है, 8 अप्रैल है। देखिए पीएम सुरक्षा बीमा योजना ये है 9 मई को, और इसी सेम डेट को 3 हुई थी, एक पीएम जीवन ज्योति सुरक्षा योजना और एक थी ये पीएम सुरक्षा बीमा योजना और एक अटल पेंशन योजना। ये तीनों ही एक ही साथ 9 मई को ही इनका प्रारंभ किया गया था, इनकी शुरुआत हुई थी, तो ये भी याद रखिएगा। बाकी ये आपका ये करेक्ट ये 9 मार्च को ये, ठीक है, ये वाला डी वाला। तो इसमें जो करेक्ट आंसर कौन सा होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा आपका इसका डी, ठीक है, 3214, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फटाफट।
क्रय शक्ति समता, देखिए वीडियो को लाइक कीजिए यार और शेयर कर दीजिए। आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, ठीक है, तो थोड़ा बढ़ाइए इसको, ठीक, शेयर करिए दोस्तों में। क्रय शक्ति समता विधि के विधि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। इस विधि का प्रतिपादन जी आर कैसल द्वारा किया गया था, तो ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है। ये तो इसमें देखिए इस विधि का जो प्रतिपादन है जी आर कैसल द्वारा किया गया था, ठीक है, और इस विधि का सबसे पहले जो प्रयोग हुआ था 1993 में हुआ था, तो ये दोनों ही कथन सही हैं, ठीक है। बेसिकली ये पीपीपीपी की बात कर रहा है, यानी कि परचेजिंग पावर पैरिटी, ठीक है, परचेजिंग पावर पैरिटी की बात कर रहा है, उसी मेथड की बात कर रहा है ये, ठीक है, दोनों कथन सही हैं। राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य और स्नायु विज्ञान संस्थान निमहैंस, ये कहाँ पे है? ये बेंगलुरु में है, ध्यान रखिएगा। अभिकथन और कारण वाला प्रश्न देखिए, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन आईडीए को विश्व बैंक की रियायती खिड़की कहा जाता है, तो ये बिल्कुल सही है, ठीक, आपका ए सही है। इसका रीज़न क्या दिया है कि ये ब्याज दर तथा अवधि को बहुत मतलब इसमें कम होती है, तो ये मतलब कथन सही नहीं है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी, ठीक है, ए सही आर गलत, ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो ये मतलब ऐसा नहीं है, कुछ और रीज़न है इसका, ठीक है, इसलिए इसको बोला जाता है, ठीक। ब्याज दर तो इसमें इसमें बोल रहा है कि ब्याज दर और अवधि बहुत कम होती है, ब्याज दर तो कम होती है नो डाउट, लेकिन अवधि ज़्यादा होती है इसकी, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, इस वजह से इसको ये गलत हुआ मतलब, बाकी तो ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कौन सा इसमें एक सही सुमेलित नहीं है। देखिए बिम्स्टेक ये बिल्कुल सही है, ठीक है, 1997 में, ठीक, जी फिफ्टीन नाइनटीन एट्टी नाइन में। इब्सा, इब्सा जो है गलत है, ये आई बी एस ए, ठीक है, इंडिया ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका, ये 2003 में हुआ था। बाकी ब्रिक्स आपका ये दो हज़ार नौ में, ठीक है, तो ये जो करेक्ट इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें निम्नलिखित में से किसमें तरलता का अंश डिग्री ऑफ लिक्विडिटी सबसे अधिक होती है? तो देखिए डिग्री ऑफ लिक्विडिटी क्या है कि जैसे इसकी कोई भी वस्तु बिना किसी हानि के, ठीक है, अपने मतलब मूल्य में कमी किए हुए नगद रूप में मुद्रा में परिवर्तित किया जा सके, तो इसमें कौन सा ऐसा चीज़ है? तो जैसे आप सोना भी लेके जाओगे तो वो एग्जैक्ट आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, या कुछ ऐसा चीज़ ले जाओगे एग्जैक्ट नहीं, लेकिन सौ रुपये का नोट आपको सौ रुपये मतलब उसमें कुछ कोई लॉस नहीं होगा, ठीक है, इस तरीके से समझिए, वो चीज़ पूछ रहा है इसमें, ठीक। गिग इकोनॉमी के संबंध में असत्य कथन बताना है, तो देखिए इसमें स्थायी रोजगार कम है, बिल्कुल ठीक है, अल्प समय के लिए है, ठीक है, एक व्यक्ति के विभिन्न संस्थाओं में एक साथ वो काम कर सकता है, ठीक है, तो ये भी ठीक है, मतलब कई सारी जगहों पे कर सकता है वो।
अकुशल श्रमिकों के लिए अत्यधिक उपयोगी, तो ये गलत है, ठीक है, ऐसा नहीं है, ठीक है, उसमें भी मतलब इस तरीके की चीज़ नहीं है कि अकुशल श्रमिक ही हैं, उसमें कुशल लोग भी लगे हुए हैं, ठीक, तो ये चीज़ याद रखिएगा। इनिशियल पब्लिक ऑफर जो आईपीओ होता है, कोई भी संस्था या कोई भी मतलब कंपनी अपना आईपीओ निकालती है, इनिशियल पब्लिक ऑफर, तो वो क्या है उसके बारे में कथन पूछ रहा है कि ये कौन सा असत्य है। देखिए इसमें तो देखिए, शेयर बाजार में सूचीबद्ध कंपनियों द्वारा शेयर का निर्गमन, यह मार्केट से पैसा प्राप्त करने की एक विधि है, तो बिल्कुल ठीक है। शेयर बाजार में सूचीबद्ध कंपनी द्वारा प्राइमरी शेयर में मार्केट में मतलब लाना मार्केट में, वो भी सही है। ये गलत इसमें है ये वाला ए, ठीक है। तो इसमें क्या है कि ये जब देखो इसमें असत्य ही पूछा है ना, हाँ ठीक है, तो ये ऐसा नहीं है कि शेयर बाजार सूचीबद्ध कंपनी शेयर निर्गमन ही है, ठीक है। उसमें जब पहली बार कंपनी पब्लिक के लिए अपना वो निकालती है प्राइवेट प्राइमरी मार्केट में, तो उसी को इनिशियल पब्लिक ऑफर कहते हैं, ठीक है, ये सब याद रखिए। इसके लिए मतलब ये नहीं है कि कोई मतलब आईपीओ लाने के लिए कंपनी को शेयर मार्केट में सूचीबद्ध ही हो, ऐसा नहीं है, वो निकाल सकती है अपना आईपीओ, ठीक, याद रखिएगा। आरबीआई द्वारा नोट निर्गमन के लिए न्यूनतम कोष प्रणाली कब से स्टार्ट की गई थी? तो याद रखिएगा ये 1957 से इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। कई मतलब कई बार पूछा भी गया है ये, तो ये इसमें समझ के रखिएगा। जैसे क्या होता है कि अगर वो मुद्रा का निर्गमन कर रहा है तो उससे उसके बदले वो सोना या कुछ कुछ रखता है, सोना ही रखता है बेसिकली, ठीक है। सोना वो जितने का निकालेगा वो उतना कुछ परसेंटेज होता है कि उतने करोड़ का वो उतने मूल्य का मतलब वो सोना रखेगा, ठीक। तो ये चीज़ याद रखिएगा। जैसे मतलब मान लो 200 करोड़ का रिजर्व कोष ये ये निकाला अपना, मतलब 200 करोड़ की मुद्रा कुछ निकाला, ठीक है, या कुछ भी मतलब कुछ अमाउंट निकाला, तो याद रखिए कि उसके जगह पे सोना रखता है वो उतने मूल्य का, ठीक, ये चीज़ याद रखिएगा। वो मार्केट से या कहीं से भी करके रख लेगा वो। चालू खाते घाटे कम करने में निम्नलिखित में से कौन सा सहायक नहीं है? तो देखिए इसमें से कौन सा सहायक नहीं है, तो भाई घरेलू मुद्रा का अवमूल्यन कर दीजिए तो हो जाएगा, ठीक है। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, निवेश को बढ़ाइए आप तो भी आपके पास आएगा, ठीक है, पैसा आएगा, that means आपके पास जो विदेशी मुद्रा आएगी तो आपका जो चालू खाता घाटा है वो कम होगा। निर्यात को मिलने वाली जो आर्थिक सहायता है वो कटौती, वो कटौती कर देंगे तो निर्यात नहीं हो पाएगा, निर्यात नहीं होगा तो आपके पास विदेशी मुद्रा नहीं आएगी, विदेशी मुद्रा नहीं आएगी तो चालू खाता घाटा आपका जो है वो कम नहीं होगा, ठीक। निर्यात को प्रोत्साहन देना ये तो ठीक है, तो यही सी वाला इसका सहायक नहीं है, बाकी सब सही है, ठीक है।
जब हम विभिन्न आय वर्गों के बीच कितनी विषमता है इसकी माप करते हैं तो यह किस प्रकार की गरीबी है? तो ये सापेक्ष गरीबी कहलाती है, ठीक है। क्या कहलाती है? सापेक्ष गरीबी, ठीक, सापेक्ष, निरपेक्ष, इस तरीके से, ठीक है। निम्नलिखित में से किस एक कमेटी ने बेरोजगारी के माप के संबंध में तीन धारणाओं जैसे सामान्य स्थिति, साप्ताहिक स्थिति और चालू दैनिक स्थिति का मतलब इन्होंने जिक्र किया था? तो ये भगवती कमेटी है, ठीक है। ये 1973 में बनी थी, तो ये याद रखिएगा, भगवती कमेटी का नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट फटाफट करते हैं। जीरो नेट एड क्या है? देखो जीरो नेट एड क्या होता है, जैसे जब कोई मतलब देश ऐसा है जिसको कि बाहरी सहायता मतलब उसको ज़रूरत ना पड़े, तो वो होता है जीरो नेट एड। तो इसमें देखिए वही लिखा हुआ है, किसी देश द्वारा वैश्विक संस्थाओं द्वारा नहीं एक मिनट, किसी देश विशेष की आर्थिक व्यवस्था में स्वनिर्भरता, यानी कि उसको ज़रूरत ही नहीं है कि विदेशी ग्रांट लिया जाए वो, ठीक है। भारत देखिए जो संस्थाएं हैं, चाहे वो आपके वर्ल्ड बैंक हो, चाहे आईएमएफ हो या एडीबी हो, एनडीबी हो, कोई सी भी हो, इनसे सब लेते हैं, लोन लेते हैं या ग्रांट लेते हैं इस तरीके से। तो ये क्या है कि ज़रूरत ना पड़े, वो स्वयं सेल्फ रिलायंस हो वो, ठीक है, स्वनिर्भर हो, तो वो क्या होता है, नेट जीरो नेट एड, ठीक, उसी को कहते हैं, उसी स्थिति को। पर्यावरण पारिस्थितिकी की क्रियाशीलता कुछ नियमों पर आधारित होती है। इन नियमों को किसने प्रतिपादित किया था बेसिकली, तो ये याद रखिएगा, इन नियमों को जो है ये बैरी कोमनोर ने किया था, ठीक, बैरी कोमनोर ने, ठीक है। देखिए यहाँ पे संस्थान दिया हुआ है, उनकी अवस्थिति आपको बताना है। सी I R G ये बेसिकली है क्या, ये केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पे है, तो ये मथुरा में है, ठीक है। Central Institute for Research on Goat, C I R G ऐसे लिखा रहता है तो थोड़ा प्रॉब्लम है, आप उसको जब उसमें इंग्लिश वाले में देख लेंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा आसान हो जाएगा ये। आई आई सी टी तो Indian Institute of Carpet Technology, तो ये कहाँ है भैया, तो भदोही में है, ठीक है। तो ए का टू और बी का वन, ए का टू बी का वन, दो में है, ठीक है। आप बाकी दो को आप एलिमिनेट कर सकते हो। एन एस आई जो ये नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट है, ये कहाँ पे है, तो ये कानपुर में है, ठीक है। ये शुगर वाला कानपुर में है और गन्ना वाला कहाँ है, लखनऊ में, याद रखिएगा। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ बायोलॉजिकल्स ये नोएडा में है, ठीक। तो ये कौन सा हुआ, तीन और चार, यानी कि ए वाला आपका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट याद रखिएगा, डिफेंस एक्सपो का आयोजन प्रति दो वर्ष पर होता है, तो ये याद रखिएगा, ठीक। ये करवाता कौन है, तो ये डिफेंस मिनिस्टर करवाता है, ठीक। ये आप बताइए कमेंट करके कि अभी जो डिफेंस लास्ट वाला हुआ था डिफेंस एक्सपो, वो कहाँ पर हुआ था, ठीक है, कमेंट करिएगा आप लोग। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है?
तो झील और अवस्थिति, गौर झील ये कहाँ है? रामपुर में है, ठीक है। बरुआ सागर ये आपका झांसी में है, बेला सागर नहीं है, ये मिर्ज़ापुर में नहीं है, महोबा में है, ठीक है, महोबा में है बेला सागर। और औंधी ताल आपका ये वाराणसी में है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में संयुक्त वन प्रबंधन कब शुरुआत हुई थी? तो ये उन्नीस सौ बानवे में इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही एक जिला एक उत्पाद योजना का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो इसमें परंपरागत उद्योगों का विकास, स्थानीय कौशल का विकास, वस्तुओं का अधिक मात्रा में निर्यात, उपरोक्त सभी, ठीक, ये चीज़ें हैं। निम्नलिखित राज्यों में से कब हुई थी प्रारंभ हो? तो 2018 में हुई थी, ठीक है, याद रखिएगा 2018 में ODOP one district one product योजना, ठीक। चलिए, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक 2011 की जनगणना के अनुसार कुल साक्षरता दर और नगरीकरण के स्तर की दृष्टि से भारत में दूसरे स्थान पर है? तो याद रखिएगा ये आपका मिजोरम है दूसरे स्थान पे, नगरीकरण और आपका ये साक्षरता दर, ये दोनों में, ठीक है, दोनों में आपका पहले स्थान पे कौन सा है? तो जैसे साक्षरता में पहले स्थान पे आपका ये है केरल है, ठीक है। नगरीकरण में आपका पहले स्थान पे कौन सा है? गोवा है। दूसरे स्थान पे साक्षरता में भी मिजोरम है और नगरीकरण में भी आपका मिजोरम है, ठीक, याद रखिएगा। देखिए यहाँ पे सुमेलित आपको प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय संगठन और उनका मुख्यालय, तो देखिए कौन कौन सा सही है कौन सा गलत है। देखिए इसमें देखिए विश्व व्यापार संगठन जो है ये डब्ल्यू टी ओ आपका कहाँ है? जेनेवा में है। यूरोपीय आर्थिक समुदाय ये कहाँ पर है? ये ब्रुसेल्स में है, ठीक है। विश्व बैंक न्यूयॉर्क में नहीं है। I am F और ये सब कहाँ कहाँ पे है? वाशिंगटन डी सी में है, ठीक है। I am F हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया, ये मैंने सब ताबड़तोड़ सीरीज में करा रखा है, आप देख लीजिएगा, ठीक है। उसकी मैं प्लेलिस्ट शेयर कर दूंगा यहाँ पे, मतलब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दे दूंगा। आसियान का जकार्ता में है, ठीक है, याद रखिएगा इसमें। चलिए, शून्य बजट प्रणाली, इसका जो प्रयोग है सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था? तो यूएसए के द्वारा किया गया था, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, बहुत बेसिक मतलब फैक्ट है ये एक तरीके से। और इंडिया में कब शुरुआत हुआ था? तो इंडिया में याद रखिएगा ये जो भारत में शून्य आधारित जो बजट प्रणाली है, एक ही बार इसको <laughs> प्रचलन में आई थी, और कब आई थी याद रखिएगा 1985 में, ठीक, एक ही बार आई थी शून्य बजट प्रणाली, ठीक है। इन्वेस्ट यूपी कथन देय है तो इन्वेस्ट यूपी के अंतर्गत गवर्निंग बोर्ड का जो अध्यक्ष होता है वो वित्त मंत्री होता है, तो ठीक है। इसमें मतलब क्या, अच्छा क्या पूछा है इसमें? सत्य पूछा है, तो नहीं, सत्य में क्या पूछा है? तो सत्य में इन्वेस्ट यूपी का जो है वो गवर्निंग जो बोर्ड होता है वो सीएम होते हैं उसमें, ठीक है, उसमें मुख्यमंत्री होते हैं अध्यक्ष, ठीक, याद रखिएगा इसके। और इसमें जो दूसरा वाला कथन क्या कह रहे हैं कि एक निवेश प्रोत्साहन और सुविधा एजेंसी है जिसकी स्थापना उद्योग बंधु के स्थान पर की गई है, तो बिल्कुल ठीक है, उद्योग बंधु के स्थान पर इन्वेस्ट यूपी अभी आ गया है, ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक। तो केवल दो सही है इसमें, पहला वाला गलत है।
उत्तर प्रदेश स्टार्टअप फंड ये कब शुरुआत हुआ था? ये ये 2020 में इसकी शुरुआत की गई थी स्टार्टअप, बेसिकली स्टार्टअप्स को प्रोत्साहन देने के लिए। सूचना प्रौद्योगिकी एवं स्टार्टअप नीति आई थी 2017 में, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उत्तर प्रदेश का जो महिला साक्षरता दर है ये 57.2% है, बिल्कुल ठीक है। और जो कार्यबल में महिलाओं की सहभागिता है वो 16.75% है। तो ये दोनों कथन सही हैं और इसमें असत्य पूछा है तो ना तो एक ना तो दो, ठीक। उत्तर प्रदेश के किस जिले को पूर्व में मोहम्मदगढ़, शोभितगढ़ और कोल क्षेत्र के नाम से जाना जाता था? तो ये अलीगढ़ है, जिसको कि इन सभी नामों से जाना जाता। नरहरदास, इनको पढ़ा होगा आपने, तुलसीदास जी के ये गुरु थे, ठीक है, याद रखिएगा। फंडिंग टू द अनफंडेड, ये किसका जो थीम वो है, वाक्य लक्ष्य, तो ये इस, इसका मुद्रा, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना जो कि 2015 में इसकी शुरुआत की गई थी। ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, 8 अप्रैल 2015, इसी आगे पीछे वाले प्रश्न में मैंने बताया हुआ है, ठीक है। इसमें क्या है, शिशु, किशोर, तरुण, तीन श्रेणी में जो है वो ऋण प्रदान किया जाता है। धनहीन को धन प्रदान करना, यही इसका जो है वो मोटो है, ठीक। किस्सा राधा कन्हैया का, तो ये नवाब वाजिद अली शाह का ये मतलब उनकी ये कृति है, ठीक, तो यह याद रखिएगा, ठीक है, किस्सा ये राधा कन्हैया, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, अभिकथन और कारण देखिए। उद्देशिका संविधान का अभिन्न अंग है, बिल्कुल ठीक है। संविधान में उद्देशिका का वही स्थान है जो अन्य उपबंधों का है, तो बिल्कुल एकदम मतलब सही है, दोनों कथन भी सही हैं और आर ए की व्याख्या भी कर रहा है। बंधुआ मजदूर प्रणाली का जो उन्मूलन हुआ है वो किस संविधान के अनुच्छेद के क्रियान्वयन हेतु किया गया है? तो याद रखिएगा ये जो आया था ये 1976 में, ये किसके अनुसार हुआ है? तो अनुच्छेद तेईस, तेईस क्या था बेसिकली, जो इसमें बलात् श्रम की बात की गई है, ठीक है। और 24 में आपको जैसे बच्चों का वो है ना कि फैक्ट कंपनी में, फैक्ट्री में काम ना करना, यानी कि, ठीक है, तो वो 24 में है, ठीक। इसी तरीके से सभी चीज़ों में दिया हुआ है। कुछ स्थिति में ये जैसे 41 में है कि कुछ परिस्थिति स्थिति में जो है काम, शिक्षा और ये सब पाने का अधिकार, तो ये अलग चीज़ हो गया। तो हर चीज़ के लिए कुछ ना कुछ किया गया है इसमें प्रावधान, ठीक है। ये सब डी पी एस पी हैं, ठीक है, जो राज्य के नीति निषेधक तत्वों को पूरा करने के लिए, ठीक है। राष्ट्रपति द्वारा कुछ क्षेत्रों के विशेष ज्ञान और अनुभव रखने वाले 12 सदस्यों को राज्यसभा हेतु मनोनीत किया जाता है, तो बिल्कुल सही है। और ये जो है इसमें पूछा है कि किस किन किन क्षेत्रों के लोग आते हैं, तो इसमें देखिए साहित्य के, कला, समाज सेवा, विज्ञान, लेकिन सहकारिता के नहीं आते। सहकारिता के कहाँ आते हैं, तो सहकारिता के याद रखिएगा आपके जो राज्यों में जो विधान परिषद होती हैं उनमें राज्यपाल जो करते हैं मनोनीत, उनमें आते हैं, ठीक है। एक यही एक्स्ट्रा होता है, तो ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है, ये मतलब ध्यान रखिएगा, बहुत ये मतलब फैक्ट चीज़ है, कई बार पूछा भी गया है ये, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है कि राज्यों को राज, राज्यों की जो राजभाषा होती है उसके संबंध में प्रावधान अनुच्छेद 345 के अंतर्गत वर्णित है, बिल्कुल ठीक है। और राज्यों के लिए राजभाषा का निर्धारण संबंधित राज्य की विधानमंडल द्वारा ही किया जाता है। दोनों कथन एकदम मतलब सही है, ठीक है, दोनों कथन ठीक है। ये इसमें दिया गया है संविधान संशोधन में किसमें दल बदल के आधार पर संसद में या राज्य विधानमंडल की सदस्यता के अयोग्यता के संबंध में प्रावधान है। तो ये जो बावनवां संविधान संशोधन हुआ था 1985 में, उसी के तहत ये प्रावधान किया गया था, ठीक, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है, बावनवां संविधान संशोधन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इसमें, अच्छा यहाँ से वो शुरू हो गया, क्या चीज़, रीजनिंग और मैथ्स। चलिए देखते हैं। देखिए वन थ्री सेवन एक सीरीज़ दी गई है, one three seven X thirty one Y और एक्स, तो पूछा है कि इसमें एक्स और वाई के मान। अब देखिए क्या सीरीज चल रही है इस तरीके के प्रश्नों में। देखिए वन से तीन क्या हुआ, प्लस टू, ठीक है, फिर तीन से चार में, तीन से सात हुआ तो प्लस फोर, ठीक है, दो दो बढ़ रहा है यानी कि, ठीक है, दो दो। फिर देखो चार से कितना आएगा तो कितना बना, और उसके बाद फिर इकतीस आएगा, कैसे किस हिसाब से चलेगा, तो आठ, अगर हम आठ ऐड करें तो पंद्रह हो जाएगा क्या, तो आठ सात पंद्रह, यानी कि देखो डबल डबल होता जा रहा है, दो से चार हुआ, चार से आठ हुआ, अब आठ से सोलह कर दीजिए, यानी कि इकतीस में अगर हम सोलह ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, इकतीस में सोलह, नहीं पंद्रह में सोलह, सॉरी पंद्रह में अगर सोलह ऐड करेंगे, यहाँ से करेंगे ना, देखिए एक मिनट, ये जो एक्स के स्थान पर क्या आया, पंद्रह आया, तो पंद्रह में अगर हम सोलह ऐड करेंगे तो कितना आएगा, इकतीस आएगा, ठीक है, इकतीस में फिर सोलह का सोलह दूनी बत्तीस ऐड करो, डबल हो जा रहा है, जस्ट डबल हो रहा है, ठीक है, पहले दो फिर चार फिर आठ फिर सोलह फिर बत्तीस, तो बत्तीस अगर ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, तिरसठ, तो पंद्रह और तिरसठ, ठीक, इसमें जो करेक्ट ऑप्शन आएगा डी आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए इसमें युग्म श्रृंखला दी गई है, उसमें यही चीज़ है कि आपको देखना पड़ेगा क्या श्रृंखला क्या चल रही है, सीरीज कौन सी चल रही है। तो देखिए छः सात आठ नौ दस ग्यारह लगातार चल रही है, और इसमें देखिए क्या चल रहा है, एक से दो, दो से फिर छः, छः से फिर चार, तो कैसे चल रहा है देखो, एक से दो इंटू टू, ठीक है, फिर दो से छः हुआ तो इंटू थ्री, फिर थ्री सिक्स हुआ, सिक्स से इंटू फोर किया तो चौबीस, फिर चौबीस से पाँच गुणा करोगे तो एक सौ बीस, एक सौ बीस में छः गुणा करोगे तो बारह छः बहत्तर होना चाहिए, सात सौ बीस आना चाहिए, जबकि लिखा क्या है सात सौ, छः सौ बीस लिखा हुआ है। तो गलत कौन सा हुआ इसमें, यही वाला सीरीज गलत हो गया, इसकी जगह पे सात सौ बीस होना चाहिए, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए ए जो है बी से, ए जो है बी से पाँच वर्ष छोटा है, ठीक है, ए जो है बी से पाँच वर्ष छोटा है, बी की जो आयु है वो सी से, सी की तीन गुनी है, तो सी की आयु पहले निकाल लो, मान लो सी की आयु पूछ लो एक्स है, तो इसकी आयु कितनी होगी बी की थ्री एक्स, क्योंकि तीन गुनी बोल रहा है। फिर बोल रहा है कि ए जो है वो बी से पाँच वर्ष छोटा है, तो यानी कि थ्री एक्स माइनस फाइव, ठीक है, ये हो गया। ऐसे निकाल सकते हो इस तरीके से, ठीक है, इसी तरीके से निकालोगे ना, या इस तरीके से भी कर सकते हो। देखो ए, ए की <laughs> ए की आयु जो है वो ए की आयु कई तरीके से भी निकाल सकते हो आप, ऐसा नहीं है, ठीक है, जो आपको समझ में आए। मैं कोई मतलब ऐसा नहीं है कि मैंने जो बता दिया वही लकीर की फ़कीर हो गई। अगर आपको कोई, कई बार लोग इतने स्मार्ट हो जाते हैं <laughs> ये सब करते हुए, जो एसएससी और ये मैथ्स ये बैंकिंग वगैरह का जो तैयारी करते हैं, ये लोग क्या है ना, ऑप्शन देख <laughs> ऑप्शन से आंसर निकाल लेते हैं, ठीक है, ऑप्शन से आपको करेक्ट आंसर निकाल लेंगे कि यही होगा ही, आप उसमें ऐड करके देख लो। तो इसमें देखिए जैसे हमने क्या करा, अब निकाल लेते हैं। देखो आ, ये पूरा पढ़िए पहले क्वेश्चन, पूरा तो पढ़ा नहीं, मैं पहले ही सॉल्व करने लगा, पहले पूरा क्वेश्चन पढ़ना है, ठीक है। ए से ए जो है वो बी से पाँच वर्ष छोटा है, ठीक है, कोई बात नहीं। ए अगर हम ए मान के चलें कि बी माइनस फाइव, यानी कि ए से ए अगर ए की आयु जो है वो बी से पाँच वर्ष छोटा है वो, और बी की आयु जो है सी की तीन गुनी है, यानी कि बी की आयु जो है वो सी इंटू थ्री हो गया, ठीक है, तीन गुनी हो गई, ठीक। अब इसमें बी की आयु कैसे है, अब निकालना है इसमें कि चार वर्ष पूर्व सी की आयु जो है वो सी की आयु चार वर्ष पूर्व दस दस वर्ष थी, यानी कि अभी कितनी है तो चौदह है, अभी कितनी है चौदह है, ठीक है। ऐसे सीधे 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 निकालिए, ठीक है, डायरेक्ट निकालिए, कोई इसमें आपको इधर उधर सोचने की ज़रूरत नहीं है। सी की आयु दे दिया है दस वर्ष अभी, मतलब चार वर्ष पहले, यानी कि अभी जो है कितनी होगी तो चार वर्ष उसमें जुड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा चौदह, और फिर बी की आयु कितनी हो जाएगी चौदह त्रिक बयालीस, बयालीस हो जाएगी ना, चौदह त्रिक बयालीस हो जाएगी। एक मिनट, एक सेकंड, इधर करते हैं इसको, थोड़ा सा जगह बनाते हैं, ठीक है। सी की आयु चार वर्ष पूर्व की दी गई है तो चार वर्ष बाद कितनी हो जाएगी, यानी अभी की चौदह, और बी की कितनी हो जाएगी इंटू थ्री कर दो क्योंकि तीन गुना बताया है, तो चौदह त्रिक बयालीस। अब ये बोल रहा है इसमें ए की आयु कैसे निकालोगे फिर, अब ये बी की आयु आ गई, ए बोल रहा है कि ए की आयु यहाँ हमने क्या निकाला था बी माइनस फाइव, यानी इसमें पाँच माइनस करो तो कितना हो जाएगा सैंतीस, ठीक है, सैंतीस हो गया। ये कितनी हो गई ए की आयु। अब ए की आयु पूछ रहा है छः वर्ष बाद, तो इसी में छः छः वर्ष बाद कितनी हो जाएगी, छः जोड़ दो तो सात छः तेरह, तिरालीस वर्ष हो जाएगी, ठीक है। इस तरीके से निकाल लिया हमने। देखिए D L O C E C I T O H आगे क्या होगा, तो देखिए इसको बहुत सावधानी से करिएगा क्योंकि जब आप प्रैक्टिस करेंगे, चीज़ों को समझेंगे, तब आराम से निकाल लेंगे। जैसे डी एल ओ सी अगर हम इसको उल्टा कर दें तो क्या हो जाएगा, C O L D cold, cold का क्या है ये लिखा है आई सी ई, इसको उल्टा कर दीजिए क्या होगा आइस, यानी कोल्ड आइस। तो इधर एच ओ टी को हम उल्टा कर देंगे क्या हो जाएगा हॉट, हॉट क्या होता है टी, तो टी ई ए <laughs> यानी कि आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है, सी, ठीक।
टी, समझ गए ना, इस तरीके से हल करना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, फटाफट कर लेते हैं इसको। यदि किसी माह में तेईस तारीख को रविवार हो तो दो सप्ताह हो तो दो सप्ताह चार दिन पहले कौन सा दिन होगा? ठीक है, तो अब निकाल लीजिए, बहुत सीधा है, बहुत सिंपल सा है, इसमें कोई मतलब बहुत वो नहीं है भाई। दो सप्ताह चार दिन, टोटल कितने दिन बन रहे हैं? दो सप्ताह का चौदह दिन और चार दिन और बोल रहा है, तो टोटल कितने दिन बने? अट्ठारह दिन बने। तो अब इसमें जैसे तेईस तारीख से अट्ठारह दिन पहले की बात पूछ रहा है वो, ठीक है, तेईस तारीख से अठारह दिन पहले यानी कि कितना दिन बच रहा है, तेईस माइनस करो, तेईस माइनस अठारह करोगे तो कितना बचेगा, इसमें से घटाओगे तो पाँच दिन बचेगा। तो पाँच दिन का मतलब हुआ, पाँच दिन का मतलब हुआ कि, कि ये आपको कौन सी तारीख रहेगी, वो पाँच तारीख रहेगी, पाँच तारीख। तो इसको निकालने का कई तरीका है, निकाल सकते हो किसी भी तरीके से, ये तो मैं आपको ऐसे बता रहा हूँ, आप किसी भी तरीके से निकाल सकते हो, ठीक है। तो इसमें जब पाँच तारीख आएगा तो कैसे आएगा, देखिए मैं बताता हूँ आपको। देखिए इसको इस तरीके से भी निकालिए, तेईस तारीख को रविवार था, तो एक हफ्ते, इसके एक हफ्ते पहले भी रविवार रहा होगा, वो कौन सी डेट रही होगी, सात छः तेरह यानी सोलह तारीख को, ठीक है। फिर दूसरा हफ्ता कौन सा रहा, दूसरा हफ्ता सोलह यानी कि नौ, नौ तारीख को भी रविवार रहा, यहाँ भी संडे, यहाँ भी संडे, ठीक है। तो ये दो हफ्ते बोल रहा है, तो एक हफ्ता तो यहाँ हो गया, एक हफ्ता यहाँ हो गया और एक हफ्ता आपका यहाँ हो गया, ठीक है, इधर। अब इसके चार, चार दिन पहले की बात, यानी कि नौ तारीख से चार दिन पहले, चार दिन पहले यानी कि आप निकालिए चार दिन पहले कौन सा होगा, नौ से चार दिन पहले आएगा, नौ तारीख को संडे था, तो चार दिन पहले आप कैसे निकालोगे इसमें, देखो यानी कि आठ को, आठ को क्या था, सैटरडे, ठीक है, सात को क्या था, फ्राइडे, ठीक है, छः को क्या था, थर्सडे, और पाँच को क्या होगा, ठीक है, वेडनेसडे, ठीक, वेडनेसडे। तो चार दिन पहले की बात पूछ रहा है, ये एक दो तीन चार, ठीक, ये हो गया। तो ये इस तरीके से वेडनेसडे आएगा इसमें, बुधवार, ठीक है। ये एक सीरीज है बेसिकली, ये जो A B C A B B C A B A A B, तो इसमें जो सीरीज चल रही है उसको सीरीज देखना पड़ेगा। पहले क्या चल रही है इसमें सीरीज देखिए, तो ए बी सी एक सीरीज चल रही है और एक चल रही है A B A A B C, ऐसे चल रही है ये, ठीक है। फिर ए ए बी सी, ठीक है, फिर ए ए बी बी सी और फिर ए, इस तरीके से, यानी कि करेक्ट आंसर इसका सी आएगा, ठीक है। एक स्ट्रीट लाइट के सभी पोल सीधी पंक्ति में लगे हुए हैं, पचास मीटर के अंतराल पर वो गड़े हुए हैं, तो पहले से नौवें के बीच में आपको निकालना है। तो पहले से नौवें के बीच में कितना होगा, पचास पचास मीटर पे लगे हुए हैं, तो पहला और नौवां तो मतलब एक ही होगा, यानी कि आठ पोल हो गए, तो आठ आठ पंचे चालीस, चार सौ मीटर होगा, ठीक है। सीधे सीधे निकाल लो, बहुत ज़्यादा जोड़ घटाना करने की ज़रूरत ही नहीं है। देखिए एक घड़ी लगी हुई है, मतलब उसमें तीन बजकर चालीस मिनट दिखा रहा है आईने में, तो आईने में उल्टा दिखाता है। थोड़ा सा आइडिया लगाएंगे, मतलब थोड़ा सा आपको मतलब एज्यूम करना <laughs> पड़ेगा। तो एज्यूम करने के लिए आपको एग्जैक्ट निकालने के लिए आपको निकाल लीजिए ऐसे ही। जैसे अगर आप दिख रहा है कितना, तीन चालीस दिख रहा है, तो इसको अगर उल्टा कर दोगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे ऐसे ऐसे बन जाएगा ना ये, यानी कि अगर यहाँ पे ये मान लो बीच है इसका, यहाँ तीन है, ठीक है, यहाँ तीन है, ये चालीस, यानी कि तीन चालीस हो गया। अगर इसको उल्टा कर दोगे तो आठ बीस नहीं हो जाएगा, ये छोटा वाला इधर आ जाएगा और ये इधर चला जाएगा, आठ बीस नहीं होगा। इसी तरीके से निकाल लीजिए, इसमें कोई बहुत बड़ी बात थोड़ी है इसमें। एक लड़के की तस्वीर की ओर इंगित करते हुए मधु ने कहा कि उसकी जो बहन है वो मेरे पिताजी की इकलौती पुत्र है, यानी वो अपनी ही बात कर रही है, ठीक है। तो मधु के पिताजी से उस लड़के का क्या संबंध है, तो भैया वो उसका पुत्र ही तो हुआ, ठीक, याद रखिएगा। शब्दकोश में कौन सा स्थान चौथे स्थान पर आएगा, तो इसको देख लीजिए, जैसे आप डिक्शनरी में देखते हैं उसी हिसाब से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये चौथे स्थान पे आएगा, यानी ये लास्ट पे आएगा, ठीक है। ए का टू दिया हुआ है, एम का छब्बीस दिया हुआ है, इसमें ए का टू दिया हुआ है और एम का छब्बीस दिया हुआ है इसमें। अभी इसमें निकालना है कि, और जेड का मतलब फिफ्टी टू, तो बेट, बेट का मतलब निकालना है। तो देखो ए का जो न्यूमेरिक स्थान वो होता है प्लेस, वो कितना होता है वन, तो वन इंटू टू कर दिया इन्होंने तो टू आ गया। एम का कितना होता है तेरह होता है, तो तेरह इंटू टू कर दिया तो छब्बीस आ गया। जेड का कितना होता है ट्वेंटी सिक्स होता है, यानी छब्बीसवां अक्षर होता है ये, तो छब्बीस इंटू टू कर दिया तो बावन आ गया। उसी तरीके से बेट जोड़ लो आप, कितना आएगा, बी का कितना होता है दो, ई का कितना होता है पाँच, ठीक है, और टी का बीस, तो बीस पाँच पच्चीस और दो सत्ताईस, सत्ताईस इंटू टू करोगे तो कितना आएगा फिफ्टी फोर आ जाएगा। इसका करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा, ठीक है। ये सब प्रैक्टिस से आएगा, प्रैक्टिस कर लीजिए बिंदास। जो पूर्वावलोकन में जो दिया हुआ है ना उसको पूरा कर लीजिए आप, पूर्वावलोकन वाला, ठीक है। चलिए देखिए अब अंग्रेजी वर्णमाला में आपके दाईं ओर से ग्यारहवें अक्षर से ग्यारहवें अक्षर की ओर पांचवां अक्षर कौन सा है, वर्णमाला लिखिए, उसमें जैसे जैसा ये बोल रहा है ग्यारहवां अक्षर देखिए और उससे ग्यारहवां अक्षर से पीछे लेकर जाइए आप, पांचवां कौन सा होगा, तो इसका जो मतलब करेक्ट आंसर आएगा वो आपका आएगा यू, ठीक है। सीधे सीधे लिख लेना आप, ए से लेकर जेड तक सीधी लाइन में लिखना, ए से जेड तक, ठीक है, ए से जेड तक लिखिएगा। ग्यारहवें स्थान पे आपका जो आएगा ग्यारहवें स्थान पे, उससे पांचवा अक्षर, मतलब दाहिनी ओर से ग्यारहवां, इधर से जेड से शुरू करना आप, दाहिनी ओर, इधर से ग्यारहवां कौन सा आएगा, पी आएगा, और पी से फिर पूछ रहा है कि पी से दाईं ओर, इसके दाईं ओर ये फिर आ जाएगा, तो उससे पांचवा कौन सा आएगा, यू आएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर बी आ जाएगा, ठीक है। लिखिएगा, लिख के कर लीजिएगा, आ जाएगा, बहुत ईजी है, ठीक है। ये देखिए, यदि four two six seven is equal to ten, three three seven four is equal to nine, तो इसके आगे का क्या होगा।
ठीक है, देखिए इसमें फोर टू सिक्स सेवन क्या सीरीज चल रही है, देखिए इसमें दो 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 का किया हुआ है, फोर इंटू छः करोगे तो कितना आएगा, ये आएगा छः चौको चौबीस, और टू इंटू सेवन करोगे तो कितना आएगा, सात दूनी चौदह, ठीक है, इस तरीके से चौदह, और इनको घटाओगे तो कितना आएगा दस, इसी तरीके से इसमें करोगे तो नौ आ जाएगा, और इसमें करोगे फोर टू फाइव फाइव में तो यानी कि फोर इंटू फाइव करोगे तो कितना आएगा बीस, ठीक, और टू इंटू फाइव करोगे तो कितना आएगा दस, और इनको घटाओगे तो कितना आएगा दस, तो करेक्ट आंसर क्या होगा दस, ठीक है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है, देखिए इसमें कौन सा सही सुमेलित है, तो इसमें देखिए हाइड्रा क्या है, रक्त का अभाव होता है उसमें, जीवाणु ये मोनेरा उसका होता है किंगडम का किंगडम, ठीक, एक कोशिकीय जीवों में अलैंगिक जनन होता है, बिल्कुल ठीक है, तो ये सारे ही सही हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा किस एक को पूर्ण पाचक रस कहा जाता है, तो ये जो आग्नेय रस होता है इसको पूर्ण पाचक कहा जाता है, ठीक, ये चीज़ याद रखिएगा। पित्त रस जो है ये यकृत द्वारा होता है, पित्ताशय में इसका भंडारण होता है, ठीक है। इसी में वसा का जो पाइसीकरण बोलते हैं ना उसको, इमल्सी इमल्सिफिकेशन है ना, पाइसीकरण, इमल्सीफाई जो भी बोलते हैं हम इंग्लिश में, ठीक है, वो होता है इसे पित्त द्वारा, ठीक, ये चीज़ें याद रखिएगा। लाइपेज जो आपका ये एंजाइम है, ये लाइपेज एंजाइम जो है वो लिपिड्स का पाचन करता है। जठर रस जो है ये आमाशय से स्रावित होता है, जिसमें कि आपका एच सी एल प्रमुख होता है, इसमें एच सी एल ही होता है, ठीक है। ये जितने भी जैसे अगर कोई बोलते हैं ना कि जैसे चीज़ें सिस्टमेटिक, बहुत सिस्टमेटिक ढंग से बनी हुई हैं, आपका जो मतलब आपने कोई खाना खाया, कुछ खाया आपने, अगर उसके साथ कुछ ऐसी चीज़ जाती है <laughs> तो वो सब एच सी एल द्वारा उसमें उसको डाइल्यूट कर दिया जाता है, मतलब पचा दिया जाता है, ठीक है। लाइकेन के संबंध में पूछा है, इसमें कथन दिया है, सत्य पूछा है। लाइकेन कवक शैवाल के परस्पर सहजीवी हैं, बिल्कुल ठीक है। ये वायु प्रदूषण के सूचक होते हैं और जहाँ पे वायु प्रदूषण होता है वहाँ लाइकेन नहीं उगते हैं, तो ये दोनों कथन बिल्कुल एकदम सही है, ठीक है। सोलह आने सच है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, देखिए भाप अंगार सी ओ एच टू ठीक है, वायु अंगार जिसको आप बोलते हैं वो भी ठीक है, ठीक है, और ये आपका जो नेचुरल गैस है, प्राकृतिक गैस, ये भी ठीक है, सी एच फोर ईथेन दोनों होता है इसमें, मीथेन ईथेन, ठीक, इसमें भी सही है ये, ठीक है। यूनिवर्सल सॉल्वेंट ये सी एल नहीं होता है, जल को बोला जाता है, ठीक है, ये याद रखिएगा, जल को बोला जाता है यूनिवर्सल सॉल्वेंट, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं हम, निम्नलिखित में से कौन सी धातु मुक्त अवस्था में पाई जाती है, ठीक, तो ये मुक्त और संयुक्त दोनों अवस्था में पाई जाती है, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ये संक्रमण तत्व है बेसिकली, ठीक है, इस, इसको उत्कृष्ट धातु भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक मिश्रण नहीं है, तो देखिए इसमें से मिश्रण कौन सा नहीं है, एलपीजी भी है, वायु भी है, गैसोलीन भी है, आसुत जल नहीं होता, जो डिस्टिल्ड वाटर कैसे कहते हो ना उसको, वो डिस्टिल्ड वाटर जो है वो मिश्रण नहीं है, ठीक, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। चलिए, प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ वाटर है। चलिए, महिलाओं में गर्भावस्था बनाए रखने के लिए क्या आवश्यक होता है? तो देखिए कार्पस ल्यूटियम जो होता है वो आवश्यक होता है, क्योंकि वो महिलाओं में गर्भावस्था को बनाए रखने के लिए प्रोजेस्टेरॉन नामक जो प्रोजेस्टेरॉन होता है ना, वो हार्मोन वो स्रावित करता है, यहीं से निकलता है कार्पस ल्यूटियम से, ठीक। पिट्यूटरी ग्लैंड जो है ये मास्टर ग्लैंड कहलाती है, ठीक है, याद रखिएगा। हेड एंड चिकन रोग ये किसमें होता है? तो ये अंगूर में होता है, ठीक है। हेड एंड चिकन रोग किसकी कमी से होता है ये, तो याद रखिएगा ये बोरॉन, बोरान सुना, बोरान, बोरान एक तत्व है ये भी, तो ये बोरान की कमी से होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, फल और सब्जी प्रजाति के बारे में दिया है इसमें। देखिए धान ये जया, ठीक है, ये पहला ये छोटी प्रजाति का धान मतलब इसको बनाया गया था ये, ठीक, तो धान का जया हो गया, ठीक है, चना का सम्राट हो गया, आम का सिंधु हो गया, पपीता का पूसा हो गया, ठीक है। तो इसमें जो आपका करेक्ट ऑप्शन बनेगा सी बन जाएगा, ठीक है, टू वन थ्री फोर। मूली में जो तीखापन होता है बेसिकली वो किसकी वजह से होता है? तो मूली में जो तीखापन होता है वो आपका ये जो आइसोसाइनेट होता है उसकी वजह से होता है, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक, ये बी वाला करेक्ट ऑप्शन होगा। अच्छा बताइए जो मिर्ची में तीखापन होता है वो किसकी वजह से होता है, कमेंट करिएगा, ठीक है। तीन चार प्रश्न पूछा है, कमेंट करिएगा ज़रूर आप लोग, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक दलहनी फसलों का जैव उर्वरक है? तो ये राइजोबियम है, जो कि दलहनी, दलहनी फसलों का जो है ये जैव उर्वरक कहलाता है, ठीक, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कृषि विविधीकरण से क्या तात्पर्य है? तो भैया कृषि विविधीकरण से आप समझ सकते हैं कि कृषि विविध प्रकार की फसलों को उगाना एवं कृषि सहायक क्रियाओं को विस्तार करना, ये जो है इसका कृषि विविधीकरण कहलाता है, ठीक, डाइवर्सिफिकेशन, एग्रीकल्चर डाइवर्सिफिकेशन बोलते हैं इसको। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित अभि अभिकथन और कारण देखिए। राष्ट्रीय कृषि आयोग ने भारत को पंद्रह कृषि जलवायु प्रदेशों में विभाजित किया है, याद रखिएगा, फैक्ट है एकदम। इसका उद्देश्य कृषि जलवायु नियोजन में क्षेत्र विशेष में उपलब्ध संसाधनों का अनुकूलतम प्रयोग या उपयोग करना, ठीक है। तो ये कथन और जो इसका कारण है, ये दोनों कथन मतलब का कारण जो है वो सही दिया हुआ है, उसकी व्याख्या भी वो सही कर रहा है, तो ए इसका करेक्ट आंसर होगा। जुलाई, अब देखिए यहाँ से करंट शुरू हो गया जुलाई का, ठीक है। जुलाई 2023 में देश भर में पशु चिकित्सा उत्पादों के वैश्विक विनिर्माण केंद्र विकसित करने हेतु किस पोर्टल का शुभारंभ किया गया है? मत्स्य पालन और पशुपालन डेयरी मंत्रालय द्वारा, तो ये याद रखिएगा नंदी नामक पोर्टल बनाया गया है, ठीक, याद रखिएगा। जुलाई 2023 में जेम्स फर्ग्यूसन जिम स्केया को international intergovernmental panel on climate change, जो कि आईपीसीसी है, उसका अध्यक्ष बनाया गया, तो वो किस देश के हैं? तो ये याद रखिएगा वो यूके के हैं, ठीक है, यूके के। जुलाई 2023 में निम्नलिखित में से किन्हें प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, ठीक है। जुलाई 2023 में स्टार्टअप ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ, वो कहाँ पे हुआ?
तो ये याद रखिएगा, ये गुरुग्राम में हुआ था, ठीक है, स्टार्टअप ट्वेंटी। जुलाई 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विश्व का सबसे बड़ा संग्रहालय बनाने की कहाँ घोषणा की गई है? तो ये नई दिल्ली में, ठीक। जुलाई 2023 में निम्नलिखित देशों में से कौन सा एक ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप के लिए व्यापक और प्रगतिशील समझौता सी पी टी पी पी में शामिल होने वाला पहला यूरोपीय देश बना है? तो याद रखिएगा ये यूके बना हुआ है, ठीक, ये इसमें शामिल होगा, ठीक है, सी पी टी पी पी में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार द्वारा जुलाई में निम्नलिखित में से किसे अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा प्राधिकरण जो I F C A है उसका नया अध्यक्ष चुना है? तो इसमें जो अध्यक्ष हैं उनको चुना है ये के राजारामन को, ठीक, याद रखिएगा, ये याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है I F C A. जुलाई 2023 में निम्नलिखित में से किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है? तो ये याद रखिएगा पच्चीस उनतीस जुलाई को। अभी बताइएगा कि जो अभी लेटेस्ट बाघ जनगणना हुई है उसमें भारत में कितने जन ये हैं बाघ हैं, ठीक, कितने बाघ हैं, और ये भी साथ में कमेंट करिएगा कि किस राज्य में <laughs> सर्वाधिक बाघ हैं, किस राज्य में सर्वाधिक बाघ पाए जाते हैं। जुलाई 2023 में निम्नलिखित अरब देशों में से कौन सा मनी लॉन्ड्रिंग पर एशिया प्रशांत समूह में पर्यवेक्षक का दर्जा प्राप्त करने वाला पहला अरब देश बना है? तो ये यूएई बना है, ठीक। जुलाई 2023 में तेईस में निम्नलिखित में से कौन सा देश शंघाई एससीओ का स्थायी सदस्य बना है? तो ये ईरान बना है, ये नौवां सदस्य बना है, ठीक है। 2023 में भारत ने ही अध्यक्षता करी है इसकी। जुलाई 2023 में राज्य में मानव हाथी संघर्ष समस्या समाधान हेतु गजह कोथा नामक एक अभियान शुरू किया, तो ये असम द्वारा ये प्रारंभ किया गया। जुलाई में 2023 में ही इंडिया पोस्ट और किस देश के पोस्ट के मध्य अंतर्राष्ट्रीय ट्रैक्ड पैकेट सेवा शुरुआत की गई? तो ये कनाडा के साथ शुरुआत की गई थी, ठीक है। निम्नलिखित में से किस तिथि को विश्व युवा कौशल के रूप में मनाया जाता है? तो ये 15 जुलाई, ठीक है। कौशल विकास मिशन जो प्रारंभ किया गया था योजना 2015 में 15 जुलाई को ही प्रारंभ किया गया था, ठीक है। जुलाई 2023 में किस देश की संसद द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायिक समीक्षा पर अंकुश लगाने हेतु एक विधेयक पारित हुआ था? तो ये इसराइल ने किया है, ठीक है। काफ़ी बवाल हुआ था इस पर, बीच में बहुत वहाँ पे प्रदर्शन भी हुए थे। जुलाई में ये साल्वेक्स 2023 नामक नौसैन्य नौसैन्य अभ्यास हुआ है, तो ये किस किन किन देशों के बीच, मतलब भारत तो था ही उसमें, और कौन था? तो ये ऑस्ट्रेलिया था इसमें, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया था। जुलाई 2023 में आम महोत्सव आम रस का आयोजन कहाँ किया गया, तो किस देश में? तो ये याद रखिएगा रूस में, मॉस्को में हुआ है, रूस की राजधानी में। और बेसिकली इसमें यूपी का योगदान रहा है कराने में, तो इसलिए और भी महत्वपूर्ण है ये। जुलाई 2023 में निम्नलिखित में से किन्हीं देश का राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा समन्वयक एनसीएससी नियुक्त किया गया है? तो ये lieutenant general M U Nair को नियुक्त किया गया है इसमें, ठीक। निम्नलिखित में से निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। जुलाई 2023 में क्यू डोंग संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन यानी U N F A O की बात कर रहा है, उसके महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं, तो ठीक है, नियुक्त किए गए हैं वो।
ठीक, इसमें आपको बताना है कि क्यू डोंग दक्षिण कोरिया के कृषि एवं ग्रामीण मामलों के मंत्री रह चुके हैं, तो ये गलत है, दक्षिण इसके नहीं रहे हैं दक्षिण कोरिया के, बल्कि वो कहाँ के रहे हैं, तो चाइना के रहे हैं। ठीक, यूएनएफपीओ का जो, यूएनएफपीओ नहीं यूएनएफएओ, इसका कहाँ है, रोम इटली में, ठीक है, इसका जो हेडक्वार्टर है। तो इसमें सत्य कथन पूछा है तो केवल एक, ठीक, जो एक, केवल एक याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, जुलाई 2023 में जी ट्वेंटी श्रम एवं रोजगार मंत्रियों की बैठक कहाँ हुई थी, तो इंदौर में हुई थी, ठीक है। जुलाई 2023 में, ये लास्ट क्वेश्चन है इसका, नाटो शिखर सम्मेलन, ठीक है, नाटो शिखर सम्मेलन, इसमें अभी इकतीस सदस्य हो गए हैं। लास्ट कौन सा जुड़ा है, तो फिनलैंड, जो एकदम लेटेस्ट जो सदस्य बना है वो फिनलैंड बना है। तो पूछ रहा है कि नाटो शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ था, तो ये लिथुआनिया में हुआ था। नाटो शिखर सम्मेलन ये उन्नीस सौ उनचास में ये नाटो बना था, ये बेसिकली अमेरिका ने एक ग्रुप बनाया था ये यूएसएसआर के खिलाफ, ठीक है। और इनकी जो एक ट्रीटी होती है कि अगर कोई देश नाटो सदस्य देशों पर आक्रमण करता है तो सभी देशों की जो मतलब सभी देश इकट्ठा होकर के उसकी रक्षा करेंगे लड़ाई लड़ाई में। यूक्रेन और रसिया वाले में यही सब फैक्टर तो चल रहा है, ठीक है। तो ये विलनियस में हुआ था। नाटो का जो हेडक्वार्टर है वो ब्रुसेल्स में है, बेल्जियम में, ठीक है। तो ये मैंने 140 प्रश्न आपके करवा दिए हैं, ठीक है। I hope कि ये आपको बेहतर तरीके से समझ में आया होगा, ठीक है। तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।